नमस्कार, आप देख रहे हैं india tv, आपके साथ मैं हूं Meenakshi Joshi और अब वक्त हो गया है मुकाबला का। यूनिफॉर्म सिविल कोड पर आखिर बवाल क्यों मचा हुआ है, ये एक बड़ा सवाल है और अहम सवाल है, इसकी चर्चा होनी चाहिए। यूनिफॉर्म सिविल कोड से घबराहट भी हो रही है, क्यों हो रही है, किसे हो रही है और इसकी आवश्यकता क्या है? Hindustan में रहने वाले सभी नागरिकों के लिए अगर एक समान कानून लागू होता है तो इसमें दिक्कत वाली क्या बात है? मुकाबला में आज हम इसी पर करेंगे चर्चा। हमारे साथ खास मेहमान जुड़ेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको चार तस्वीरें मैं दिखाती हूं। यूनिफॉर्म सिविल कोड विवाद में आज मुस्लिम बोर्ड भी कूदा। बोर्ड ने यूसीसी को यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड को अल्पसंख्यक विरोधी करार दिया और कहा कि यह मुसलमानों को मंजूर नहीं होगा। बोर्ड ने आज एक चिट्ठी रिलीज की जिसमें यह कहा गया कि यूनिफॉर्म सिविल कोड संविधान विरोधी है, इसलिए इसे सरकार ना लाए। दूसरी तस्वीर है, आज दिल्ली में साउथ एमसीडी की टीम ने अतिक्रमण का सर्वे किया। दिल्ली में सरकारी जमीन पर अवैध कब्जे के खिलाफ बुलडोजर एक्शन की तैयारी चल रही है। साउथ दिल्ली नगर निगम के जैतपुर इलाके की कंचनपुर और विश्वकर्मा कॉलोनी में एमसीडी की टीम ने दौरा किया और कहा कि जल्द ही अवैध कब्जे पर बुलडोजर चलेगा। अब आप ये मत सोचिएगा कि ये बुलडोजर किसी एक संप्रदाय, एक वर्ग के खिलाफ चलेगा, बुलडोजर अतिक्रमण पर चलेगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मुसलमानों के घर पर चलेगा। सर्वे में सामने आया है कि इस इलाके में हिंदुओं ने भी सरकारी जमीन पर अतिक्रमण किया है, इसलिए मैंने बार बार कहा कि अतिक्रमण को अतिक्रमण की नजर से देखिए। ऐसे में अगर बुलडोजर चलता है तो कई हिंदुओं के घर एमसीडी की जद में आ सकते हैं। विश्वकर्मा कॉलोनी में ज्यादातर घर हिंदुओं के हैं। आइए तीसरी तस्वीर पर गौर करें। लाउड स्पीकर के खिलाफ एक्शन है। यूपी में अवैध लाउड स्पीकर पर योगी सरकार ने स्ट्राइक किया। यूपी में अब तक करीब 6000 जगहों से अवैध लाउड स्पीकर हटाए गए, जबकि लगभग 30,000 लाउड स्पीकर की आवाज कम की गई। लेकिन यह कार्रवाई रिलीजन देखकर नहीं की गई। किसी धर्म विशेष के खिलाफ यह एक्शन नहीं है, बल्कि साउंड पॉल्यूशन के खिलाफ है। इसे कंट्रोल करने के लिए किया गया है। और आखिरी तस्वीर, चौथी तस्वीर जो बड़ा मैसेज देती है, मेरठ में देवी जागरण के लिए यूपी पुलिस ने परमिशन नहीं दी। हिंदुओं को जयकारा लगाने से रोका गया। 2 मई को हाशीपुरा में जागरण का आयोजन होना है, लेकिन रमजान का महीना है, इसलिए पुलिस ने जागरण की इजाजत नहीं दी। तो सवाल यह है कि जब कोई भी एक्शन धर्म देखकर, कोई परसेप्शन बनाकर नहीं लिया जा रहा है, तो फिर इस्लामोफोबिया की बात क्यों होती है? मुसलमानों को डराने का नैरेटिव क्यों चलाया जाता है? और आज इन्हीं सवालों पर हम करेंगे चर्चा कि आखिर खतरे में कौन है, हिंदू है या मुसलमान। चार बेहद खास मेहमान हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में जुड़ गए हैं। भारतीय जनता पार्टी की ओर से हमारे साथ शहजाद पूनावाला पक्ष रखेंगे। बहुत स्वागत है शहजाद आपका।
राजनीतिक विश्लेषक शिवम त्यागी भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। शिवम, आपका भी बहुत स्वागत है, क्योंकि बार बार अब एक नैरेटिव चलाया जाता है कि क्या मुसलमानों के खिलाफ कोई भी कार्रवाई साजिशन हो रही है, सोच समझकर हो रही है, पैटर्न के तहत हो रही है। इसलिए मुस्लिम स्कॉलर मौलाना साजिद रशीदी जी का भी आ, टेक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। स्वागत है आपका मौलाना साहब। और मसूद हाशमी मुस्लिम इत्तेहाद फाउंडेशन से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आप भी रखेंगे पक्ष कि ये जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है इससे लेकर मुस्लिम समाज का क्या कहना है, क्योंकि सबसे ज्यादा चर्चा इसी बात की हो रही है कि ये यूसीसी मुसलमानों के अधिकारों का हनन है, एक तरीके से एनक्रोचमेंट है उनके धर्म के अंदर, और ये भी एक पैटर्न के तहत किया जा रहा है। इसलिए मैं सबसे पहले मैं सरकार की इस पर राय चाहती हूँ। शहजाद, यूसीसी को लेकर आखिर सरकार चाहती क्या है, क्योंकि हर एक दो साल में, हर कुछ महीनों में चर्चा तो आ जाती है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर कभी यूपी सरकार विचार कर रही है, कभी उत्तराखंड में विचार किया जाएगा, गोवा में कुछ अलग चल रहा है, लेकिन केंद्र सरकार आखिर चाहती क्या है, यूसीसी आएगा या नहीं आएगा?
देखिए, सबसे पहले आपका सवाल है कि खतरे में कौन है, हिंदू या मुसलमान। देखिए, खतरे में ना हिंदू है ना मुसलमान है, खतरे में वोट बैंक की दुकान है, खतरे में दंगाइयों के भाईजान है और खतरे में जो तुष्टिकरण के कदरदान है वो खतरे में है। और इसीलिए 2014 के बाद जो फैसले वो खुद लिया करते थे, अब यूसीसी पे आते हैं। यूसीसी पे देखिए, यूसीसी से खतरा किसको है? बीबीसी को, मतलब भड़काऊ भाईजान कमेटी को। ये भड़काऊ भाईजान कमेटी और भेदभाव भाईजान कमेटी को पूछिए, जब ये यूसीसी आर्टिकल 44 में है संविधान में, तो ये गैर संवैधानिक असंवैधानिक कैसे कहा जा सकता है? क्या आंबेडकर जी, के एम मुंशी, नेहरू जी ये सब गैर संवैधानिक काम कर रहे थे क्या? क्या वो सांप्रदायिक थे क्या? यूसीसी गोवा में लागू है 1960 के दशक से, जब कांग्रेस पार्टी वहां पे सत्ता में थी, तो कांग्रेस लाए तो चमत्कार, अगर दूसरे बात करें तो गुनेगार। यूसीसी तो एक मात्र हथियार है लिंग न्याय के लिए, जेंडर जस्टिस के लिए, विमेन एम्पावरमेंट के लिए। परंतु जब भी हम लोग महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं तो कुछ वोट बैंक के ठेकेदार हैं जो खड़े हो जाते हैं महिलाओं के साथ नहीं, कट्टरपंथी मौलानाओं के साथ। और इसलिए शाह बानू से लेकर शायरा बानू तक आप देखिए, उन्होंने शाह बानू का भी विरोध किया, तीन तलाक के कानून का भी विरोध करते हैं, और आज जब यूसीसी जो बात, जो पहल वो खुद करते थे एक समय पर, आज उसका भी विरोध करते हैं। तो दरअसल ये यूसीसी नहीं, ये बीबीसी का मामला है। भड़काऊ भाईजान कमेटी, वोट बैंक के नाम पर भड़काना है, बहकाना है और भेदभाव कराना है।
ठीक। आ, अब रशीदी साहब, मेरी अगर जानकारी गलत हो तो इसे दुरुस्त करिएगा। जब 50 के दशक में आ, हिंदू के लॉ कोडिफाई किए गए थे, क्योंकि उससे पहले तक तो कोई कोडिफिकेशन था ही नहीं, लेकिन जब ये नेहरू साहब ने कोडिफाई किए तो उस वक्त तो हिंदू समाज से ना मशवरा किया गया, ना चर्चाएं की गई, ना कोई बैठकें बुलाई गई, जो ठीक लगा कानून के नजरिए से वो किया गया। लेकिन आज जैसे यूनिफॉर्म सिविल कोड में मुस्लिम लॉज को कोडिफाई करने की बात होती है, तब ये खतरे में मुसलमान कैसे आ जाते हैं?
नहीं, ये कौन कह रहा है आपसे कि ख़तरे में मुसलमान है? मुसलमान तो ख़तरे में नहीं है। अगर यूसीसी आता है तो उसमें ख़तरे में जैन भी है, उसमें ख़तरे में जो है बुद्धिस्ट भी है, ईसाई भी है, सिख भी है, सभी लोग ख़तरे में हैं, मुसलमान थोड़े अकेले ख़तरे में हैं। मुसलमान को बहाना बनाकर जिस तरह की बातें की जा रही हैं और अपना वोट बैंक साधा जा रहा है, ये निहायत ही शर्मनाक बात है। वोट बैंक का एक तरीका होता है, आप काम लेके आइए ना, काम आपके पास कुछ है नहीं, आप सिर्फ दंगे पर बात करेंगे, आप सिर्फ जो मुसलमान पर बात करेंगे, आप पाकिस्तान पर बात करेंगे, आप यही चीज़ें लाकर देश में कहीं ना कहीं नफरत का एक माहौल बनाना चाहते हैं। एमसीडी का इलेक्शन क्यों आगे हुआ? उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी, अगर आज एमसीडी का इलेक्शन दिल्ली में हो जाता तो बीजेपी साफ थी। इन्होंने इसको आगे कर दिया ताकि दंगेबाजी कराएं और फिर एक नया माहौल, एक नई शुरुआत करें और उससे जो है फिर हम सत्ता में आ जाएं। तो मेरा मानना यह है कि अगर यूसीसी से कारोबार सही हो जाता हो, देश की अर्थव्यवस्था सही हो जाती हो, लोगों को नौकरियां मिल जाती हों, लोगों ये नींबू जो है 300 से घटकर 50 पे आ जाता हो, पेट्रोल 110 से घटकर जो है 50 पे आ जाता हो, सिलेंडर 1100 से घटकर जो है 400 450 पे आ जाता हो, तो common civil code लाइए, कौन मना करता है? लेकिन लेकिन ये लोग ले,
मतलब आप ये कह रहे हैं कि common civil code से मुसलमानों को कोई आपत्ति नहीं है, कोई आपत्ति नहीं है।
कोई खतरा नहीं मुसलमान को, भूल जाएं इस बात को। ये लोग जो जो मुसलमान मुसलमान चिल्लाते हैं, इनको इनको इस बात के लिए अब सचेत होना पड़ेगा
ठीक,
Meenakshi ji,
कि मुसलमान खतरे में नहीं है। अगर ये मुसलमानों का नाम लेकर राजनीति करना चाहते हैं तो इनकी राजनीति बेकार है, ख़त्म है राजनीति इनकी, राजनीति कोई फायदा नहीं है,
हम्म, ठीक है। आप ये कह रहे हैं कि common civil code आता है तो इससे मुसलमानों को कोई आपत्ति नहीं है।
कोई
Meenakshi ji बस पांच
शहजाद,
आपत्ति नहीं है।
सेकंड।
ठीक,
देखिए, आज पत्र कोई all India Jain law board ने तो नहीं लिखा है, all India Parsi law board ने नहीं लिखा है, all India Hindu law board ने नहीं लिखा है। ये पत्र किसने लिखा है? All India Muslim personal law board ने। और उन्होंने क्या कहा? ये AntiMuslim है, ये माइनॉरिटीज के खिलाफ है। और मुझे एक बात बता दीजिए, हिजाब का verdict Karnataka high court supreme court से आ गया, फिर भी हिजाब हिजाब कर रहे हैं। क्या हिजाब हिजाब करने से प्याज के दाम कम हो जाएंगे?
मैं पाँच सेकंड में जवाब दूंगा इसका।
पेट्रोल के दाम महाराष्ट्र में हिजाब हिजाब करने से कम हो जाएंगे? महाराष्ट्र में तो वैट काटने से पेट्रोल के दाम कम होंगे ना, वहां पे हिजाब हिजाब करने से थोड़ी होंगे।
ठीक है, ठीक,
मैं मेरी आखिरी बात सिर्फ इतनी है कि मौलाना साहब को मैं बहुत ईमानदारी से मैं उनका बड़ा इज्जत इज्जत करता हूं।
मुस्लिम पर्सन, देखिए
आज एक बार कह दे all India Muslim personal law board का मैं खंडन करता हूं, उन्होंने ये विषय उठाया, बोल दीजिए।
ठीक है रशीदी जी।
देखिए, all India Muslim personal board एक ऑर्गेनाइजेशन है, मुसलमानों का आइडियोलॉजी उसकी वजह से नहीं चलता।
अच्छा, तो खंडन कर दो, खंडन कर दो ना,
मुस्लिम आइडियोलॉजी अलग है, इस्लाम जिस पर डिपेंड है वो चीज़ अलग है, मुस्लिम पर्सनल बोर्ड अलग चीज़ है।
खंडन कर दो,
लेकिन सब आते तो
मुस्लिम पर्सनल बोर्ड
खंडन कर दो
एक ही
ने अगर लेटर लिख
ना।
समाज से है ना सर, आते तो सब एक ही समाज से है, आप
दिया, हजारों देश में तंजीमें हैं, हजारों ऑर्गेनाइजेशन है,
आरएसएस बीजेपी का खंडन करते
खंडन कर दें,
अगर किसी ने लिख दिया तो इसका मतलब मुसलमान तो नहीं है ना, मुसलमान तो नहीं है ना।
हैं दिन रात, ये प्याज खा खा के बीजेपी आरएसएस का खंडन करते हैं, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का क्यों नहीं करते?
मैं क्या कह रही हूं, लेकिन वो आपके ही समाज का एक हिस्सा है ना, आपके समाज का या तो आप बोल दे वो हिस्सा नहीं है, हम उसकी बात मानते नहीं।
समाज मुसलमानों के अंदर हज़ारों तंजीमें हैं, हज़ारों ऑर्गेनाइजेशन हैं।
हाँ।
अगर कोई लेटर लिखेगा तो मुसलमान के, मैं भी एक ऑर्गेनाइजेशन चलाता हूँ, इसका मतलब ये थोड़ा कि मैं सारे मुसलमानों को रिप्रेजेंट करता हूँ।
हम्म। तो All India Muslim Personal Law Board अगर ये कहता है कि ये AntiMuslim है तो आप इसका खंडन करते हैं रशीदी जी?
देखिए, मैं मैं ये नहीं कहता कि ये AntiMuslim है, ये AntiMuslim भी है, ये एंटी जैन भी है, ये एंटी सिख भी
ये AntiMuslim है,
हाँ।
है, ये एंटी बुद्धिस्ट भी है,
लेकिन आपको कोई दिक्कत नहीं है। चलिए
चलिए।
ये एंटी दलित भी है।
ठीक है,
अच्छा।
हाँ।
AntiMuslim भी है, एंटी दलित भी है, एंटी जैन भी है। अब शिवम त्यागी मुझे ये बताएँ कि अब देखिए संविधान की मूल भावना तो ये कहती है कि यूनिटी इन डाइवर्सिटी, लेकिन जब इसी डाइवर्सिटी में हम यूनिफॉर्मिटी ढूँढने की कोशिश करते हैं तो वो यूनिफॉर्मिटी अचानक किसी धर्म विशेष को खतरे में डाल देती है।
मुझे लगता है धर्म विशेष को खतरे में इसलिए डाल देती है क्योंकि आजादी के बाद से सिर्फ एक ही धर्म को लेकर कानून बनाने की प्रथा चली आ रही है। अट्ठावन साल इस देश में कांग्रेस रही, पता नहीं क्या क्या करते रहे। मुझे लगता है पर्टिकुलर कम्युनिटी के लिए तो बात ही नहीं की उन्होंने, यूनिफॉर्मिटी की आपने बात की। इस देश में 1957 में हिंदू मैरिज एक्ट बना, यानी कि आज के हिसाब से मैं सिर्फ एक शादी कर सकता हूं। ये किए जा रहे हैं एक एक, दो दो, तीन तीन, चार चार, पांच पांच। अब दर्द होना तो नेचुरल है ना। अब कह रही है सरकार नहीं, ऐसा नहीं कर सकते आप। हमारे जमाने में आज अगर कोई हिंदू तलाक देता है अपनी धर्मपत्नी को, वो बेचारा जाएगा कोर्ट के चक्कर लगाएगा, इतनी चक्की पीसेगा, ये तुरंत तलाक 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 जिंदाबाद, खत्म कहानी। जब उसको हटाया था तब बड़े हंगामे किए थे, तो दर्द होना तो ना, हाँ, लेकिन दर्द हुआ ना नेचुरल।
नहीं तो वो कहानी तो खत्म करवा दी ना ट्रिपल तलाक की।
अब इसको आगे लेकर आते हैं। इस देश में सती प्रथा रही, राजा राममोहन राय आए, उन्होंने चीजों को बेहतर किया, आगे बढ़े और तमाम तरह की चीजें हुई। अब रशीदी जी से आपने पूछा आ, बात कि भाई आप बताइए कि civil code पर क्या करें, वो एमसीडी इलेक्शन पर पहुंच गए। हम एमसीडी की बात नहीं कर रहे हैं, इलेक्शन होते रहेंगे। It is all about uniformity and it is all about change and it is all about improvements. आप अगर किसी चीज को 70 साल से अवेल कर रहे थे तो इसका यह बिल्कुल मतलब नहीं है कि आपका उस पर अधिकार है। ये जो जैसी यूनिफॉर्म सिविल कोड की हम बात करते हैं, मैं हूं, रशीदी जी हैं या उससे बराबर में है या शहजाद भाई हैं, कोई भी हैं, सबके लिए कानून एक क्यों नहीं होना चाहिए? सत्तर बहत्तर साल जो भी लग्जरी इनको दी गई वो अब क्यों दी जाए? इससे बाहर निकलने की जरूरत है। और जहां तक बात गरीबी अमीरी और ये सब तमाम महंगाइयों की है, मैं कहता हूं ये एक अथक प्रोसेस है, ये चलता रहेगा, तमाम सरकारें आएंगी, उस पर काम करेंगी, बेहतर करेंगी, लेकिन ये जो पाथ ब्रेकिंग डिसीजंस हैं ये कोई मजबूत सरकार ही ले सकती थी। जो ये सरकार है और जिस पर ये बात कर रही है, मैं कहता हूं बहुत शानदार है, जितनी जल्दी हो सके करना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में और ज्यादा इस चीज को लेकर जो है पुश किया जाएगा और नैरेटिव गढ़ने की कोशिश की जाएगी कि हमें मारा जा रहा है, दबाया जा रहा है।
ठीक है
यूनिफॉर्म सिविल कोड इस देश की आज की अभी की जरूरत है। और मैं चाहता हूं कि मुझे फिर मेरी वही लाइन है कि मुझे आप ज्यादा मत दीजिए लेकिन कम नहीं, बराबरी कर दीजिए, दैट्स इट.
ठीक है, बराबरी कर दीजिए।
मैडम, महंगाई महंगाई जो सबसे बड़ा दर्द है उस पर ये लोग बात नहीं करेंगे।
इस बराबरी में रशीदी जी आज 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 इस पर बात करते हैं ना।
ये कह रहे हैं होती रहेगी, चलती रहेगी,
नहीं नहीं, ये
नहीं, महंगाई
सरकारें आती रहेंगी,
ये तो आप जानते हैं, देखिए
पर नहीं, चलिए महंगाई पर
बात होती रहेगी।
डेवलपमेंट,
डिबेट कर
सबसे बड़ा दर्द है
सुनिए
लेते हैं।
महंगाई,
नहीं नहीं,
ना रशीदी जी,
सबसे बड़ा दर्द है बेरोजगारी, सबसे बड़ा दर्द है
महंगाई पे नहीं नहीं, एक सेकेंड।
आप आप वन टू वन में
भूखमरी।
मीना Meenakshi ji,
जाने से पहले रशीदी जी ए, एक मिनट
<laughs>
हाँ।
बिल्कुल, उस पर बात नहीं करेंगे।
शहजाद, मुझे मैं, मुझे एक बात बताएँ,
नहीं नहीं अरे अरे
सरकारें आती रहेंगी,
महँगाई
बेरो, बेरोजगारी
जाती रहेंगी, काम
परेशानी है, इसमें कोई
भुखमरी
होता रहेगा,
दर्द?
रहेगी भाई तीन तीन शादियाँ चार चार शादियाँ होंगी तो भुखमरी और
लेकिन मुसलमानों मुसलमानों को, सिखों
ठीक है
बेरोजगारी तो रहेगी ना।
को, दलितों को, वंचितों को टारगेट किया जाता
ठीक है,
नहीं नहीं क्या एक चीज़
रहेगा,
लेकिन लेकिन इस बात में
बताइए भाई
करना पड़ेगा।
दम है ना। एक मिनट,
एक परिवार चलाइए शांति से रहिए बेरोजगारी कम हो जाएगी पॉपुलेशन कम करिए कम हो जाएगी।
तो मैं तो कहता हूँ कि अगर अगर एक शादी करेंगे चार के बदले तो महँगाई तो कम होगी घर में तो अब उनको तो उसको अपनाना चाहिए।
अपने आप ही होगी कम।
पर दूसरी बात
हाँ ये सबसे पहले करना चाहिए।
कैसे कम हो जाएगी?
देखिए दूसरी बात नहीं नहीं दूसरी बात देखिए दूसरी
मुझे आंकड़ा दीजिए, कैसे कम हो जाएगी? मुझे आंकड़ा दीजिए
ठीक है ठीक है ठीक है
बात मैं किसी मैं
शहजाद,
ठीक है, एक मिनट,
किसी मैंने देखिए मैंने तो किसी विशेष
शहजाद मुझे आंकड़ा दीजिए। नहीं नहीं, मुझे
एक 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 करके, एक
मैंने किसी
आंकड़ा दीजिए ना उसका,
एक करके।
विशेष समुदाय का नाम नहीं लिया पर मौलाना ही क्यों डिफेंड कर रहे हैं इस चार शादी के इस चार शादी के
लॉजिक बताइए, लॉजिक कीजिए ना सर, शहजाद लॉजिक से बात कीजिए,
अच्छा अच्छा सुनिए ना, चार
कुकृत्य को?
खाली
शादियों में
तो चार शादी के
बोलने से कुछ नहीं होता, लॉजिक
नहीं जाते हैं,
कुकृत्य को केवल एक आदमी
बताइए, इसका
ठीक है
क्यों डिफेंड कर रहे हैं? देखिए मैं दो तीन
लॉजिक बताइए मुझे।
ठीक है ठीक है ठीक है रशीदी जी, हाँ बहुत छोटे से मैं फिर मैं हशमी जी के पास हूँ।
बातें दो तीन बातें हाँ दो तीन बातें देखिए रशीदी जी ने दो तीन हाँ दो तीन बातें उन्होंने सही कही। उन्होंने कहा इनके मन में कंसर्न है तो उसको एड्रेस करते हैं। उन्होंने कहा एंटी दलित है। अरे बाबा साहेब आम्बेडकर का स्टेटमेंट है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड उस समय की ज़रूरत थी। तो क्या बाबा साहेब एक सेकंड मैंने आपके बीच में नहीं बोला मेरे मेरी बात हो जाए उसके बाद
लेकिन बाबा साहब ने यह भी कहा था थोपा नहीं जा सकता, थोपा नहीं जा सकता, लिखा है।
नहीं, मैंने इसलिए आपको बोला ना
मेरी बात हो जाए
आप
कि जब हिंदू
मेरी बात हो जाए
कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली
हिंदू
मीनाक्षी जी
की उनकी तकरीर को
लोग लॉज
मीना देखिए देखिए
देखिए,
कोडिफाई किए गए, एक मिनट
यूनिफॉर्म
उनकी तकरीर को देखिए,
एक मिनट शहजाद,
यूनिफॉर्म सिविल कोड से पहले यूनिफॉर्म डिबेट कोड आ जाना चाहिए।
आधी बातें मत किया कीजिए, उनकी तकरीर को देखिए।
ठीक है,
उन्होंने कहा कि
यूनिफॉर्म डिबेट कोड आ जाए
चलिए
सरकारें थोप नहीं
यूनिफॉर्म
रशीदी जी,
सकती, उन्होंने कहा
डिबेट कोड आ जाए पहले।
ठीक है ठीक है ठीक है,
मैंने इनकी
सरकारें थोप नहीं सकती, ये
नहीं नहीं, एक
मौलाना साहब आप पाँच बार मेरे
भीमराव अंबेडकर ने कहा है,
मिनट एक मिनट एक मिनट शहजाद,
कान में थोड़ी ना चीखोगे
बाबा साहब ने कहा
एक
लाउड स्पीकर के साथ।
है, अपनी
मिनट एक मिनट शहजाद,
एक सेकंड एक
तकरीर में कहा है,
एक मिनट रशीदी जी,
सेकंड।
कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में तकरीर
एक एक करके
मुझे मुझे इंटरप्ट
करते हुए कहा है
अरे भाई
करने दें, मुझे अपनी बात रखने दें शहजाद,
कि ये रजाकाराना तौर पर होगा,
अरे
एक
ये थोपा नहीं जाएगा।
अब क्यों आप डर रहे हैं? मौलाना आपकी चार शादी की आप तो चार शादी के खिलाफ है।
आधी आधी बातें मत किया करो, आधी बातें मत किया करो,
रशीदी जी ठीक है,
आप तो चार शादी के खिलाफ है आप व्यक्तिगत भुक्तभोगी थोड़ी है इस चीज़ के।
आधी बातें करके आप हीरो बन जाते हो।
नहीं नहीं, वो तो कह रहे हैं ना कि उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं
नहीं सुनिए ना मुझे तो
मुझे
है,
एक
कोई आपत्ति नहीं है।
हाँ उन्हें
अब इस उम्र
सेकंड देखिए एक सेकंड एक
कोई आपत्ति
में तो प्रॉब्लम होनी ही नहीं चाहिए।
सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड शिवम एक सेकंड।
शिवम प्लीज पर्सनल अटैक्स नहीं,
देखिए एस टी एक
नहीं कर रहा हूँ मैं।
अरे
नहीं नहीं पर्सनल
सेकंड देखिए
जिसके पास बोलने
अटैक्स
आ, मुझे लगता है एक एक करके पहले तो एक डिबेट का नियम आ जाए यूनिफॉर्म डिबेट कोड आ
के लिए कुछ नहीं होगा वो यही बोलेगा ना।
नियम
जाए।
पढ़े लिखे लोगों में और अनपढ़ में यही
है, आप ही लोग नियम
नहीं मैंने
फर्क होता है।
ओवररूल करते हैं। चलिए चलिए, बहुत छोटे से में क्योंकि समय बर्बाद होता है।
तो नहीं तोड़ा है नियम ये कौन तोड़ रहा है आप? देखिए ऐसा है दो तीन बातें मैं कहना चाहता हूँ। पहले तो इस देश में जब से हम आज़ाद हुए हैं क्रिमिनल कोड ये यूनिफॉर्म है। शिवम को कानून तोड़े या मौलाना कानून तोड़े या मैं कानून तोड़ूं शरिया से मेरा हाथ कटेगा और शिवम के लिए अलग पनिशमेंट नहीं है। तो क्रिमिनल कोड अगर कॉमन है और उसमें आपके शरिया में खलल नहीं आई सुनिए ना मेरी बात।
शरिया इधर है क्या? शरिया Hindustan में है क्या?
अरे बीच में हर दस सेकंड में बीच में नहीं बोल
ठीक है, वो अपनी बात
शरिया आता
सकते ना आप।
बोल लेंगे ना, टाइम
कहां से है?
दस सेकंड में बीच
वेस्ट होता है सर,
शरिया
नहीं बीच
प्लीज टाइम वेस्ट
आता कहां से है?
में नहीं बोल सकते ना।
होता है, टाइम वेस्ट होता है,
जब
देखिए फिर मैं भी
प्लीज।
Hindustan में
इंटरप्ट करने में
नहीं नहीं
हाथ काटने का
बहुत माहिर हूँ।
नहीं नहीं, इंटरप्ट नहीं करने, ठीक
इंटरप्शन करने में मैं भी
कानून है ही नहीं
ठीक है
माहिर हूँ।
तो शरिया आता कहां से?
ठीक है
इंटरप्शन करने में मैं भी माहिर हूँ ये मुझे मुझे मत मेरे
नहीं नहीं, जब
ठीक है रशीदी
देखो
Hindustan में
जी,
देखो इस प्रकार से ना अन्याय ना किया जाए अन्याय ना किया जाए।
हाथ काटने का कानून नहीं है तो शरिया कहां से आ जाता है?
मैं बात कर रहा हूँ मैं बता रहा हूँ ना इसका
वो यूनिफॉर्मिटी
हम सऊदी में
कॉन्टेक्स्ट बता रहा हूँ।
की बात कर रहे हैं, वो
मैं कॉन्टेक्स्ट
थोड़े खड़े हैं, हम
कॉन्टेक्स्ट सुन लीजिए,
बता रहा हूँ ना।
सऊदी में नहीं खड़े मैडम,
अरे ये हर दस सेकंड में
यूनिफॉर्मिटी की बात चल रही है।
हम सऊदी में नहीं खड़े हैं, हम
इंटरप्ट करेंगे ये तरीका
देखिए मेरा समय बर्बाद
Hindustan
इनका यही है।
होता है,
में खड़े हैं,
नहीं मीनाक्षी जी ये ये संपूर्ण तरीके से गलत
देखिए समय बर्बाद होता है।
हम Hindustan में खड़े हैं, Hindustan की बात करो,
बात है। मैं तर्कों से अपने समय में बात कर रहा हूँ ये मेरे समय में हमेशा घुसपैठ करते हैं। ये घुसपैठी है। अब सुन लीजिए डिबेट घुसपैठी ना बोलिए अपने समय
सच सच बोलो, सीधा सीधा बोलो, ऐसा
आप अपनी बात पूरी
में बोलिए।
बोलो
करें, आप अपनी बात पूरी करें
अब
जिससे देश को, देश
रशीदी जी
देखिए
के लोगों को फायदा हो।
प्लीज प्लीज, बहुत छोटे में यूनिफॉर्मिटी पर बात हो रही है, मैं शहजाद वापस आपके पास आऊंगी।
नहीं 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 मीनाक्षी जी ये अन्याय है मेरी बात पूरी हो जाएगी उसके बाद देखिए दो बातें मैं बताता हूँ।
छो पांच सेकंड में प्लीज कंप्लीट करें यूनिफॉर्मिटी। हाँ
मैं क्यों इस शरिया की बात कर रहा हूँ? क्योंकि एक सांसद बर्क साहब समाजवादी पार्टी के वो कहते हैं कि जब ट्रिपल तलाक का फैसला आया सुप्रीम कोर्ट से तो शरिया में खलल पड़ी इसलिए कोरोना आया। ये वही सांसद है जब 18 से 21 साल उम्र की गई बच्चियों की शादी की तो उन्होंने कहा कि लड़के आवारा है।
तो गोली मार दो ना, फांसी चढ़ा दो उसे, अरे फांसी चढ़ा दो सांसद को, आजम खान की तरह जेल में डाल दो, हिम्मत है तो डाल दो ना जेल में, हिम्मत है तो,
अब मैं दो सवाल पूछ रहा हूँ ये बार बार इंटरप्ट कर रहे हैं। मीनाक्षी जी आपको मैंने बताया था पैटर्न इनका पैटर्न मैंने बताया था आपको।
ठीक है, कंप्लीट करें आप,
अब
हिम्मत
दर्शक सुन रहे हैं,
सुन लीजिए मैं दो सवाल पूछ रहा हूँ एक
है तो जेल में डाल दो उसको, सांसद को।
दर्शक सुन रहे हैं।
बातें करना, बातें
सेकंड दो सवाल पूछ रहा हूँ।
ये कह रहे कि ये सुप्रीम कोर्ट ये संविधान के साथ
करना, लफा भी करना।
हम्म।
है, शरिया के साथ नहीं है। तो पहले बोलो तीन तलाक के कानून का स्वागत करें। दूसरी बात, 18 से 21 वर्ष की गई है उम्र बच्चियों की, सारी बच्चियों की शादी की, उसका स्वागत करते कि नहीं करते?
नहीं, ये तो स्वागत करते हैं ना आप, तो आप बोल रहे हैं ना रशीदी जी,
पूछ लीजिए, पूछ लीजिए, आप पूछ लीजिए,
मीनाक्षी
आप आप स्वागत करते हैं ना इस चीज का।
कुछ भी बोलेंगे, कुछ भी बोलेंगे।
नहीं, आप बोल दें ना,
मैंने क्या
पूछ लीजिए।
आप अभी खंडन कर दें, आप अभी खंडन कर दें।
बोला, मैंने क्या बोला, यूसीसी से मुसलमान को नुकसान नहीं है, मैं नहीं मानता।
मैंने सवाल क्या पूछा है?
तो फिर आपने तुरंत ये भी तो बोला ना
तीन तलाक के
देश के
कि AntiMuslim
कानून का स्वागत,
जितने भी मजहब हैं, देश के जितने भी धर्म हैं,
है।
तीन तलाक के कानून का
सबको नुकसान है,
ठीक है, ठीक है, चलिए
स्वागत करो ना,
सबको नुकसान है।
चलिए चलिए, मसूद हाशमी,
नहीं करेंगे ना। एम एमपीएलबी का कंडेम किया ना उन्होंने तीन
मीनाक्षी मीनाक्षी
अब अब मैं रुकिए, मैं, मेरा सवाल आने दीजिए,
तलाक का स्वागत किया।
आपके कहने से,
एक मिनट, एक मिनट रशीदी जी, फिर वन टू वन में नहीं,
मेरे कहने से नहीं, सुप्रीम कोर्ट के।
आपके कहने से।
not in one to one please Rashidi ji. Masood Hashmi ji, बड़ा बेसिक सा सवाल है जो अभी थोड़ी देर पहले इन्होंने कहा रशीदी जी ने कि थोपा नहीं जा सकता। जब हिंदुओं के लॉज भी कोडिफाई हुए थे तब कोई चर्चा, कोई विमर्श नहीं हुआ था, वो लॉज कोडिफाई कर दिए गए थे और वाकई में उस कोडिफिकेशन का फायदा आज ये हुआ कि हिंदू समाज से आने वाली, चाहे वो दलित वर्ग की हो, चाहे वो आ, चाहे वो अमीर हो, गरीब हो, चाहे वो किसी भी परिवेश से आती हो, उसको सबको कानून बराबर है। अब हम ये कह रहे हैं कि यही यूनिफॉर्मिटी सभी समाज में आनी चाहिए, तो इसमें आपत्ति क्या है? क्यों ये कहा जाता है कि AntiMuslim है? All India Muslim Personal Law Board की चिट्ठी आपने देखी,
बोलूं बोलूं अब?
बिल्कुल बोले।
मीनाक्षी, यहाँ शहजाद और शिवम की परेशानी यह है कि इनका कुर्ता मेरे कुर्ते से सफ़ेद क्यों? अभी शिवम ने जो अपनी ओपनिंग की तो उन्होंने यही कहा कि हम तो हिंदू तो एक शादी करता है बेचारा, नहीं बनती तो तलाक के लिए चक्कर काटने पड़ते हैं, चार चार कर लेते हैं। तो भाई तुम भी अपने, ठीक है मैं welcome करता हूँ, यूनिफॉर्म सिविल कोड आना चाहिए, आप भी चार, हिंदुओं को भी चार शादी की इजाज़त मिलनी चाहिए। इनकी परेशानी है कि मुसलमान चार शादी कर लेता है, हमें एक से गुजारा करना पड़ता है, और वो भी इनके देवी और बासी और दासी का मतलब होता है, उसको भी या तो
क्या क्या
नहीं, ये
या तो
मतलब नहीं,
गलत है, ये गलत है, ये गलत है, ये
या तो आनंदी बहन की तरह छोड़ दिया जाता है उनको बिल्कुल,
नहीं, नहीं, मैं समझ नहीं पाई
गलत है, ये गलत है।
या तो आनंदी,
क्या।
आप कुछ
ए, एक मिनट, एक मिनट
अरे मैं मैं बोला
भी बोलेंगे क्या
शिवम, ये
नहीं था किसी के पे,
गलत है ये?
क्या मतलब है?
मुझे नहीं करनी
मैं बोला नहीं था, इन लोगों की
एक मिनट,
चार, आप कर
परेशानी है ये
एक मिनट,
लीजिए चार, मुझे चार नहीं
ये
नहीं नहीं नहीं, सुनिए
करनी, लेकिन
भारत की एक एक
सुनिए, एक एक,
चार करने भी नहीं देनी, सुन
चीज के ऊपर, यहां तक कि debate
one by one,
लीजिए, चार करने भी नहीं देनी, चार करने भी नहीं देनी।
के ऊपर सबसे ज्यादा टाइम अपना रखना चाहते हैं। ये जब मैं खामोश था जब ये
one by one, Shivam, Shivam, one
140 करोड़ हो गए,
बोल रहे थे,
by one,
कितनी चार करोगे भाई?
अब ये काहे के लिए चिल्ला रहे हैं, क्यों बोल रहे हैं ये?
मुझे एक ही करनी है, लेकिन आपको चार भी नहीं करने देनी।
ये हर चीज के ऊपर अपनी दादागिरी दिखाएंगे,
कानून बराबर।
ठीक है, ठीक है, शिवम, शिवम,
ये चाहेंगे कि हमारा हक है, हमारी सरकार है, हम मेजोरिटी में
नहीं, वो क्या बोल रहे हैं आप, ये
सुनिए
तो
ये क्या है,
सुनिए सुनिए
हम ज्यादा समय लेंगे।
ये, ये क्या बोल क्या रहे हैं वो?
सुनिए,
ऐसा नहीं होगा,
नहीं
नहीं नहीं नहीं नहीं,
हम यहां पर
नहीं, ऐसा नहीं होगा, बिल्कुल नहीं
या या
आए, हम भी अपनी बात
होगा, आप नहीं
मेजॉरिटी, आप दो दो
रखेंगे।
बोल सकते ऐसे,
तुम्हें
दो लोग हैं।
आप नहीं बोल सकते
अगर आपत्ति है,
शिवम प्लीज, शिवम
ऐसे।
तुम्हें अगर एक, एक बीबी से परेशानी है,
प्लीज,
नहीं नहीं, उनको रोकिए,
तुम भी चार शादियां
अरे
आप फोन देखिए ना किस
कर लो, तुम्हें
नहीं नहीं, अब उनकी बात पहले
तरीके से चिल्ला रहे
कौन रोक रहा है चार शादियां करने से?
पूरी हो जाने दें। हाशमी अपनी बात पहले पूरी कर लें, बात पूरी कर लें।
जी। और दूसरी बात यह है कि रशीदी साहब,
वो ये कह रहे हैं कि पीड़ा हमें इस बात से नहीं है कि हम चार शादी नहीं कर सकते, वो कह रहे हैं कि हम एक करेंगे और आप भी एक ही करेंगे।
अरे हम कह रहे हैं तुम चार करो ना, क्योंकि समाज में एक करने से परेशानी हो रही है।
और करते हैं कुछ लोग मुसलमान बन के,
आनंदी बहन से नहीं, आनंदी बहन से नहीं निभी, आनंदी बहन से नहीं
हाँ, यही तो नहीं होना है, मुसलमान बन के जो करते हैं ये नहीं
करते हैं
निभी तो उसको
होना चाहिए,
कुछ लोग मुसलमान बन के।
बेचारी को छोड़ दिया।
ये नहीं होना चाहिए।
मोदी जी मजे कर रहे हैं, आनंदी बहन
हाँ,
क्या ये
आ, ये क्या
बेचारी
मजे
आनंदी बहन,
क्या भाषा है,
क्या
ये
ये
आनंदी
कर रहे हैं।
क्या
बात कर रहे
गवर्नर
बहन बेचारी,
हैं हाशमी
बोल रहे हैं, ये
मैं
क्या बोल रहे हैं?
जी?
वही तो कह रहा हूं आपको,
नहीं, मैं सॉरी,
ये क्या भाषा है,
छोड़ दिया।
मैं
हाशमी जी आप
ये क्या
अगर
मैं माफी चाहता हूं,
कैसी बात
बदतमीज, नहीं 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 नहीं
आप भी
मैं नहीं कर
नहीं,
कर रहे हैं?
आप भी
सकता।
ये नहीं हो
चार।
शादियाँ करो,
मैं डिबेट नहीं कर
Hashmi
ये नहीं हो सकता,
सकता
आप
ji, what kind
सॉरी
ये नहीं
भी चार
of language you
हो सकता। क्या
शादियाँ करो,
are
बदतमीजी कर
मैं नहीं करूँगा ये
आप भी
using?
रहे हैं ये?
डिबेट।
चार शादियाँ करो,
Hashmi ji,
ये क्या कह रहे हैं ये?
आप
sorry, thank you so much. Thank you so
आप आप
नहीं, आप
much for coming.
इनको करवा
ये यही
Thank you so
दीजिए डिबेट मैं नहीं कर
बात है।
much for coming.
सकता।
आप जब हम बोलेंगे,
नहीं एक सेकेंड
This is too bad.
जब हम जब ये क्यों नहीं
Meenakshi ji
You should say
सुनेंगे,
Anandiben Patel
sorry.
आप क्यों नहीं सुनेंगे?
Anandiben Patel
क्या
क्या कह दिया मैंने?
महामहिम है
क्या
मैंने कोई कोई
ऐसे शब्द का मैं
आप माफी मांगे
काल्पनिक
कतई मैं स्वागत नहीं कर
नहीं
मसूद
सकता।
हो
मीनाक्षी, मैंने कोई
हाशमी,
आप
सकता, नहीं हो
काल्पनिक,
प्लीज़ देख
सकता,
आप आप
लीजिए
नहीं हो सकता, ये
माफी
मैंने
ये मुझे पता है
मांगे।
ये नहीं हो
कोई काल्पनिक
इनकी
सकता।
बात नहीं, किसी
मानसिकता।
क्या बोल रहे हैं आप?
चीज की बात नहीं,
आनंदीबेन पटेल
संवैधानिक पद पर बैठे
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं हो
मैंने कोई
हुए व्यक्ति के लिए
सकता।
गलत बात नहीं। तो क्या हुआ, क्या हुआ?
आपत्तिजनक बात का आप इस्तेमाल करेंगे, आप माफी मांगे।
मैंने क्या कह दिया? मैंने क्या कह दिया?
रशीदी जी, आप इस तरीके
आनंदी
मैं डिबेट नहीं
इनकी
नहीं
की बातों का
करूँगा
नहीं नहीं नहीं,
मानसिकता है
मैं इस
समर्थन करेंगे?
आनंदी बहन
महिलाओं के
प्रकार की डिबेट नहीं करूँगा।
हमारी बहन नहीं है क्या?
खिलाफ।
वो भारतीय नारी
एक व्यक्ति सत्तर
नहीं,
नहीं है?
साल की महिला को जो
मैं
उससे हमें
आपको किस तरीके की
एक
गवर्नर है उत्तर प्रदेश
बात कर रहे
महामहिम के
में
संबद्ध, उससे हमें
हैं?
बारे में ऐसे
वो इस तरह की
हमदर्दी क्यों नहीं चाहिए?
बोलेंगे
भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं।
पाँच सेकंड दीजिए।
अगर मुझे उस औरत
आप
नहीं।
से हमदर्दी है तो आपको आपत्ति हो रही है।
आप नहीं नहीं, मुझे एक बात बताएं।
नहीं, आप
आनंदीबेन
नहीं
अगर आनंदी बहन
पटेल एक गवर्नर
नहीं, ये किसी का
से, हम
है।
पारिवारिक मसला है।
आनंदी बहन, आनंदी बहन मसलूम नहीं है, हम आनंदी बहन, आनंदी पारिवारिक
आप आप किसी के पारिवारिक मसले में कैसे जा सकते हैं?
ये नहीं हो सकता।
नहीं है, ये वो
बिल्कुल ये पारिवारिक मसला है।
मीनाक्षी जी माफी मंगवानी
मैं आपसे नहीं चर्चा
he is a public
पड़ेगी,
कर रही हूँ कि आप
figure
ये नहीं हो सकता।
आ, नहीं।
ये किसके बारे में क्या बात कर रहे हैं?
Meenakshi, he is a public figure, he is a public figure.
He is a public figure, but you you have no right to talk all these nonsense.
और जब बात की जाएगी तो उनकी भी मिसाल दी जाएगी।
नहीं, आपको माफी मांगनी पड़ेगी।
I am I am talking about Anandiben,
मसूद हाशमी जी को प्लीज।
आनंदीबेन पटेल एक गवर्नर
I am talking about Anandiben.
नहीं नहीं,
अरे
बिल्कुल है।
है वो एक
आप
छोड़िए, आप क्या,
मुख्यमंत्री नहीं है।
आप प्लीज,
नहीं नहीं
आप मैं खुद,
मैं सम्मान के
नहीं हो
अरे
साथ,
सकता, नहीं हो
मौलाना
आप क्या
मैं
सकता,
साहब आप
निकालेंगे,
ये नहीं हो
हाशमी जी,
टॉलरेट कर रहे हैं
मैं खुद जा रहा हूँ चुके,
सकता,
मैं सम्मान के साथ
मुझे मालूम है
ये नहीं हो
आपको कहती हूँ प्लीज डिबेट
तो आप
सकता।
छोड़ दें।
आपके शो और आपके
खंडन नहीं कर रहे हैं इसका।
मैं
चैनल में बिके हुए लोग हैं,
नहीं नहीं,
सम्मान के साथ
क्या आप जितना
आप
आपको कहती हूँ
कितने ही हो, ये
गुलाम लोग
डिबेट छोड़
नहीं हो
हैं, आपकी
दें
सकता।
गुलामी मानसिकता है और ये गुलाम
मौलाना भी मान रहे गलत बात
नहीं नहीं, ये नहीं हो
लोग हैं,
है।
प्लीज।
इनको इनको
सकता, ये नहीं हो सकता। ये
देखिए
रखिए, पूरा देश देखेगा, इनको
हाशमी जी,
चार
रखिए।
आप माफी
शादियां
नहीं नहीं,
मांगे, आप
करने वालों की मानसिकता ही है, इनकी
मैं जा रहा हूँ, अरे मैं छोड़ के जा रहा हूँ
माफी मांगे, आप
परेशानी है।
ऐसे लोगों को,
please please
ये महिलाओं का सम्मान कर ही नहीं सकते।
ऐसी सड़ी मानसिकता को और ऐसे जर्नलिज्म को जो सीधी
please sir please
मसूद एक मिनट, मसूद एक मिनट,
बात नहीं कर सकता और मुस्लिमों
please.
मसूद,
की हिमायत नहीं कर सकता।
Rashidi
मसूद एक मिनट,
Thank you, thank you.
ji, आप इनसे रिक्वेस्ट करिए माफी करें या ये स्टूडियो छोड़ के जाएं प्लीज।
नहीं, मैं नहीं रुक सकता, मैं नहीं रुक सकता यहाँ पे।
Thank you so much, thank you so much, thank you so much for leaving.
देखिए Meenakshi, Meenakshi.
हमारे साथ एक और खास मेहमान जुड़ गए, विवेक श्रीवास्तव जी। बहुत स्वागत है आपका विवेक जी। आपकी अपनी क्या राय है इस पर? common civil code से आ, हिंदुओं तो को तो खैर कोई तकलीफ है नहीं, क्योंकि वो पहले से उनके लॉज कोडिफाइड हैं। अगर एक यूनिफॉर्मिटी लाने के लिए सभी धर्मों को कोडिफाई कर दिया जाता है तो इसमें आपत्ति क्या?
देखिए, सबसे पहली चीज़ हमने बचपन में अपने स्कूल की किताबों में पढ़ा है यूनिटी इन डाइवर्सिटी। और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, चाहे वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका हो या कम्युनिस्ट रशिया या चाइना, हर देश में हिंदुस्तान की एक तारीफ इसलिए होती है कि इतनी विभिन्नता, इतने तरह के खान पान, धर्म, जातियाँ, इतनी डाइवर्सिटी के बाद भी हम लोग इकट्ठे रहते हैं। और ये एक बहुत बड़ा करिश्मा है वेस्टर्न वर्ल्ड के लिए, जहाँ पे एक होमोजेनिटी है यूरोप वगैरह में आप देखेंगे तो। तो इसलिए देखिए, डाइवर्सिटी को पहली चीज़ एक बुरी चीज़ नहीं है और डाइवर्सिटी को हमें रिस्पेक्ट करना होगा। एक बहुत अच्छा सेमिनार कुछ वर्षों पहले हम लोगों ने आयोजित किया था, this was at the Islamic Centre, Lodhi Road. Yogendra Yadav भी थे, All India Muslim Personal Law Board के लोग भी आए आए थे। तो उसके अंदर जो हमने रिसर्च किया था, पहली चीज बत्तीस ऐसे पॉइंट हैं जिसके अंदर हिंदू आज भी एक नहीं है। और उस वक्त भी जो All India Muslim Personal Law Board के जो मेंबरान आए थे, तो मैंने उनको यही कहा था, मैंने बोला आप लोग रिएक्ट कर जाते हैं, हिंदूवादी संगठन कहते हैं कि भाई मुसलमान जो है वो एकता नहीं चाहता, हम एक यूनिफॉर्म सिविल कोड ला रहे हैं, आप जाकर के मुसलमान औरतों से अंगूठा लगवाना शुरू कर देते हैं, साइन कराना शुरू कर देते हैं कि साहब इसके खिलाफ आप पहले ड्राफ्ट तो आने दीजिए। साउथ इंडिया के अंदर मामा अपनी भांजी से शादी कर सकता है, क्या उत्तरी भारत में आप अलाउ करेंगे? आप नहीं अलाउ करेंगे। जो इनहेरिटेंस के लॉज हैं हमारे हिंदुओं के, वो भी विभिन्न है, कई तरीके से आपकी इनहेरिटेंस होती है।
अच्छा, लेकिन मुझे एक बात बताएं विवेक जी, आपने कहा डाइवर्सिटी हमारे देश की खूबसूरती है, लेकिन मैं इसका दूसरा पहलू आपके सामने रखती हूँ।
जी जी जी।
कोई भी डिस्क्रिमिनेशन को आप डाइवर्सिटी से जस्टिफाई कैसे कर सकते हैं? एक हिंदू लड़की को जो अधिकार है वो एक मुस्लिम लड़की को अधिकार नहीं है, और फिर आप ये कहें कि ये डाइवर्सिटी हमारी खूबसूरती है, ये कैसे हो सकता है?
जी जी।
डिस्क्रिमिनेशन कैसे आप डाइवर्सिटी से जस्टिफाई करेंगे?
देखिए, ये ये आपने, हमने एक इमेज बना रखी है, एक एक इमेज हमारे माइंड में है, और जब तक हम उसकी गहराई में नहीं जाते, जब मैं जब मैं अपने यंगर डेज में था, मेरे मन में भी एक इमेज थी कि भाई ये तो बुर्का पहना रहे हैं तो औरतों को समान अधिकार नहीं मिल रहा, तो इस्लाम में तो बहुत बड़ा एक अत्याचार हो रहा है।
हम्म।
लेकिन मैं गलत था। जब मैंने जब मैंने इसको स्टडी किया, मुस्लिम समाज के अंदर गया, जहां मेरे दोस्त बने, जब हमने चीज़ों को देखा तो ऐसा नहीं है। इस्लाम के अंदर भी जो आ, मैंने मैंने नोट किया कि औरतों के बहुत सारे अधिकार हैं। इस्लाम के अंदर डाउरी इज नॉट अलाउड.
हम्म
इस्लाम के अंदर तो ये कहा जाता है कि जब जो हजरत मोहम्मद थे, जब उन, उन्होंने अपनी बेटी की शादी करी तो he did not bear the expenses.
मैं हर मैं मैं समझ रही हूँ,
उन्होंने तो बल्कि जो अली थे उनको बोला भाई you bear the expenses, you are the groom. तो ऐसा नहीं है। अब यह है कि समाज अगर उसको नहीं फॉलो करता है तो आप उठा करके किसी धर्म विशेष पर टिप्पणी करना शुरू कर दें, ये गलत है।
बात वही होती है ना विवेक जी। देखिए, आपने कहा कि अगर समाज फॉलो नहीं करता है और जब समाज फॉलो ना करे तब फिर क्या किया जाए?
जी जी जी।
इसीलिए मैंने कहा कि एक यूनिफॉर्मिटी किसी कानून के जरिए ल...
आप पहले हिंदुओं को तो सुधार लीजिए मैडम, आप पहले हिंदुओं को सुधारिए ना।
नहीं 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 मैं हिंदू और मुस्लिम की बात ही नहीं कर रही, मैं यूनिफॉर्मिटी की बात कर रही हूँ सर।
हाँ, नहीं। डाउरी डेथ्स का डेटा निकालिए आप, हिंदुओं में डाउरी डेथ्स ज्यादा हैं।
सुनिए, वही बिल्कुल है, लेकिन उसके खिलाफ भी कानून है। मैं ये कह रही हूँ कि गलती पर सजा एक क्यों ना हो, सवाल इस बात का है।
हाँ
मुद्दा यह है कि खतरे में आखिर कौन है, देश का हिंदू है या मुसलमान है? क्योंकि देश में जब कानून लागू करने की बात होती है, एक समान एक तरीके से कानून लागू होना चाहिए, ये चर्चा तो होती है, लेकिन जब भी कानून बनाने की बात होती है, यूनिफॉर्मिटी लाने की बात होती है, तो फिर मसला खड़ा हो जाता है प्लूरलिज्म का, डाइवर्सिटी का। और शहजाद, इसलिए एक बात जो विवेक जी ने कही अभी थोड़ी देर पहले, उन्होंने कहा कि आप पहले ड्राफ्ट तो लेकर आए।
जी।
उन्होंने तो हिंदुओं पर भी कहा कि हिंदुओं में भी एक यूनिफॉर्मिटी नहीं है।
ऐसी बात है, पहले तो मैं आपको बता दूं कि कोई ये नहीं कह रहा कि कल के कल लागू हो रहा है। हम तो कह रहे हैं कि यूसीसी जो एक सिद्धांत है संविधान का, इस पे चर्चा होनी चाहिए और सैद्धांतिक रूप से हम साथ में है कि नहीं इस विषय पे, उस पर चर्चा होनी चाहिए। ड्राफ्ट की तो बात तब आएगी जब एक एक राज्य उसको अपनाते हुए एक कमेटी बना के उसको ड्राफ्ट बनाएगा और उसमें सभी स्टेक होल्डर्स, सभी धर्मों के और राजनीतिक स्टेक होल्डर्स से चर्चा होगी। पर मेरा सवाल यह है, राम मनोहर लोहिया जी ने यूसीसी का समर्थन किया, आम्बेडकर जी ने यूसीसी का समर्थन किया है और हमने यूसीसी की बात तब की जब देश को आज़ादी मिली, संविधान बन रहा था, तब तो महंगाई बेरोजगारी बहुत चरम पर थी, हिंदू लॉ रिफॉर्म हो गया, तो हिंदू लॉ रिफॉर्म करने में तब महंगाई बीच में नहीं आई। परंतु आज जब महिला अधिकारों की बात होती है तो महंगाई पहले आ जाती है। क्यों भाई? निकाह हलाला रखने से और चार शादियां करने से महंगाई कम होने वाली है क्या? महिलाओं के अधिकारों के बारे में बात हो तो ये महंगाई का विषय क्यों आ जाता है? दोनों साथ नहीं चल सकते। दूसरी बात मैं पूछना चाहता हूं इनसे, यूनिफॉर्म सिविल कोड पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, अभी हाल ही में यूनिफॉर्म सिविल कोड के कहा है कि ये मैटर ऑफ रिग्रेट है कि ये डेड लेटर बन चुका है लॉ का, इसको तुरंत लाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट सांप्रदायिक है या गैर कॉन्स्टिट्यूशनल है? इलाहाबाद हाईकोर्ट ने भी कहा है। इसके अलावा तीन तलाक पर जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, तलाक बिद्दत ये खुद मौलाना मानेंगे, पाकिस्तान में भी नहीं है, इस्लाम का हिस्सा ही नहीं है, जो खराब है।
नहीं नहीं, टॉक ऑफ the Hindus,
एक सेकंड सुन लीजिए, जो चीज खराब है, जैसे सती, सती प्रथा खराब थी, उसको रिफॉर्म किया गया, किसी हिंदू ने नहीं कहा हिंदू खतरे में आ गया।
नहीं नहीं, बात पूरी हो जाने दे फिर आपको मौका मिलेगा। हाँ। बिल्कुल।
परंतु जब तलाक बिद्दत को हटाया गया, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बोला गया कानून लाओ, तो किसने इसका विरोध किया? ये क्यों इसका विरोध करते? और कोई डाइवर्सिटी पे खतरा नहीं। मैं आपको बता दूं, यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब ये नहीं है कि आप, ये यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब हिंदू सिविल कोड नहीं है।
आ रही हूँ विवेक, बात पूरी हो जाने दे।
हर धर्म की जो भी अच्छाइयां हैं वो होंगी, परंतु अगर एक डिवोर्स होता है, मान लीजिए मेरी तीन बेटियां हैं, एक हिंदू से शादी करती है, एक मुसलमान से करती है, एक पारसी से करती है, उसके अधिकार शादी करने पर अलग अलग क्यों होने चाहिए? अगर वो हिंदू से तलाक लेती है, मुस्लिम से तलाक लेती है, तो
मीनाक्षी, हिंदुओं के एग्जाम्पल भी दिलवाइए इनसे।
एक एक करके मैं आप ही के पास आ रही हूँ।
उसके अधिकार को समान होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? ये समानता की बात है, ये अधिकारों की बात है। और ये महिलाओं के साथ खड़े होने का दावा करते हैं, लड़कियों लड़ सकती हूं बात करते हैं, तो लड़कियों के अधिकारों के लिए आप क्यों इसका विरोध करते हैं?
ठीक है विवेक, हाँ।
ओनली टेन सेकंड्स आएगी, ट्वेंटी सेकंड्स, ठीक है। पहली चीज ये कि सारा नैरेटिव जो हमारे भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता ने किया, मेरे माननीय मित्र, इन्होंने सारा का सारा उसमें ऐसे दिखा दिया साहब कि जो मुस्लिम कौम है वो बड़ी बैकवर्ड है, औरतों पे अत्याचार करती है, प्रोग्रेसिव है नहीं, यूनिफाइड सिविल कोड के खिलाफ है।
तो शहजाद जी ने तो ऐसी कोई बात ही नहीं की।
ये नैरेटिव ही आपका गलत है। आप सबसे पहले जो है, जो मेजॉरिटी है, हिंदूज हैं, जो 80 परसेंट हैं, आप पहले उनकी बात तो करिए। आरवी वन, क्या हम यूनिफाइड सिविल कोड में जी हम,
अच्छा अच्छा मुझे लेकिन विवेक जी, आ, आ, जब हम यूनिफॉर्मिटी की बात करते हैं तो कौन 80 और कौन 20 है, कौन 2 प्रतिशत है, उसकी बात थोड़ी ना होगी। पूरे के पूरे हंड्रेड परसेंट, पूरे हंड्रेड परसेंट की बात क्यों ना हो, मुझे ये बताएं।
क्योंकि आप हिंदूज को भी तो डिस्कस करिए। ठीक है, ठीक है। अभी शिवम शिवम जी यहाँ बैठे हुए हैं, हिंदू हैं। क्या एक मामा अपनी भांजी से शादी करता है, ये कानूनन सही है या गलत? शिवम मुझे बताएं, क्योंकि साउथ इंडिया में तो यह अलाउड है। साउथ इंडिया के अंदर कुछ ऐसे कस्बे हैं जहां पे अगर औरत अपने बेडरूम के बाहर चप्पलों को उल्टा करके रख दे तो वो ऑटोमेटिकली एक वो हिंट होता है कि I am not interested in this man any more. आप बस्तर के ट्राइबल एरियाज में जाएंगे, सो कॉल्ड हिंदूज, उसके अंदर शादी के रीति रिवाज और जो डाइवोर्स के रीति रिवाज अलग हैं। हिमाचल प्रदेश की कुछ ट्राइब्स में ये अलग
Can I respond?
नहीं नहीं, आ रही हूं मैं शिवम।
चीजें हैं। हम हिंदू 32 पॉइंट पे इंक्लूडिंग इनहेरिटेंस आज एक नहीं है।
हम्म
क्या पहले ये अक्यूज करने से पहले माइनॉरिटी कम्युनिटी को, क्या हम मेजॉरिटी कम्युनिटी
लेकिन लेकिन
अक्यूज किसने किया?
एक होकर के अपने पॉइंट तो निकालें?
लेकिन लेकिन सुनिए ना, पहले तो एक्यूजेशन की कोई बात ही नहीं है, पहली बात तो एक्यूजेशन की कोई बात नहीं है।
Where is the draft?
और आप जिस यूनिफॉर्मिटी की बात करें, मैं तब भी कहती हूं अगर इस पर भी हम चर्चा करें तब भी कोई हिंदू समाज से आने वाला शिवम त्यागी ये नहीं कहेगा कि मेरा समाज खतरे में आ गया।
जी
सुनिए, आ, मैं बड़ी शालीनता से एक चीज कहना चाहता हूं विवेक जी को कि इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह है कि जो चिट्ठी आई यूनिफॉर्म सिविल कोड के खिलाफ वो all India personal law board की आई है, साउथ में से नहीं आई है या किसी छत्तीसगढ़ से नहीं आई है या एमपी से नहीं आई है।
अब शिवम रिस्पॉन्ड करें।
उनको दर्द होगा, वो भी अपने कंसर्न्स रखेंगे। और मैं नहीं कह रहा हूं कि आज बन गया है जी, कोई हिंदू भी नहीं कह रहा है कि आज बना दीजिए, मेरी आप प्रथाएं मान लीजिए, दूसरे की मत मानिए, तीसरे की मान लीजिए। लेट्स डिस्कस, लेट्स डिबेट, उसके बाद जो चीजें निकल कर आएंगी होने दीजिए। पहले से ही डरना क्यों शुरू हो जाते हैं? कहां कहा शहजाद जी ने कि भाई आ, मुस्लिम महिलाएं बैकवर्ड हैं या पीछे हैं जो भी है, नहीं कहा बिल्कुल भी ऐसा। दिमाग में ना आपने फितूर बनाया हुआ है, पता नहीं विवेक जी जो भी आप हैं। इंपॉर्टेंट बात यहां पर सिर्फ इतनी सी है कि हमें यह समझना है, आप, आप इसको थोड़ा सा आइडल कॉन्सेप्ट में लेकर जाते हैं। इस दुनिया में, इस धरती पर जब भगवान ही अपने बंदों से कोई भेदभाव नहीं रखता तो आप क्यों करते हैं? और सुनिए, यूनिफॉर्मिटी और यूनिफॉर्म सिविल कोड में डिफरेंस है।
जब आप यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात करते हैं तो ये नहीं कहते कि जैसी मुस्लिम को दाढ़ी रखनी है ऐसी हिंदू को भी रखनी है। ये नहीं कहते हैं कि उनको कपड़े जो पहनने हैं, जो मैंने पहने हैं वही पहनने हैं उनको, या जो मुझे खाना है वो उनको खाना है।
क्रिमिनल लॉ सेम है ना? क्रिमिनल लॉ सेम है।
ये नहीं कहता है। यूनिफॉर्म सिविल कोड ये नहीं कहता है कि आपका मेरा जो पूजा करने का तरीका है आपको नमाज उसी तरीके से पढ़नी पड़ेगी।
बिल्कुल यही कह रहा है। आपका यूनिफॉर्म सिविल कोड यही कह रहा है।
यूनिफॉर्म सिविल कोड ये नहीं कहता है कि आप महिलाएँ अगर हिजाब पहनती हैं तो हिंदू वो भी पहनते।
नहीं नहीं, मैं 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 I speak on this आपका यूनिफॉर्म सिविल कोड ये कह रहा है।
सुनिए, यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब है कानून, अब देखिए बर्दाश्त नहीं होता इनसे।
एक मिनट एक मिनट। अब यूनिफॉर्म सिविल कोड का तो ड्राफ्ट, एक मिनट एक मिनट, शिवम
यूनिफॉर्म सिविल कोड का
नहीं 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 नहीं, मैं बता देता हूँ
शिवम शिवम शिवम, एक
एक नहीं नहीं एक
आपको।
मिनट।
जी
बहुत महत्वपूर्ण बात है एक
यूनिफॉर्म सिविल कोड का तो ड्राफ्ट ही नहीं आया तो
जी।
तो ये कहाँ से
आप सुने आप सुने आप
आपने कहाँ पढ़ लिया?
पढ़ लिए?
ये क्या
ये
सुनिए, मेरे मेरे को बोलने
पढ़े
कौन सा ड्राफ्ट ये व्हाट्सएप
दीजिए।
क्या पढ़े आप ये?
वाला छोड़ दीजिए।
क्रिमिनल कोड,
आपने कहाँ पढ़ लिया?
अभी बोल रहे थे ड्राफ्ट बताओ ड्राफ्ट बताओ ड्राफ्ट बताओ, आप बोल रहे मैं पढ़ के आ गया।
आप सुने, criminal code of this country, एक मिनट एक मिनट, मेरे मित्र सुन लो।
ये All India Muslim
ये कहाँ से
Criminal code of
Personal Law Board की किताब से
पढ़ा?
this country is same.
पढ़ के आए हैं, यही तो प्रॉब्लम है।
नहीं,
एक मिनट सुनिए आप,
सुनिए
विवेक, आपने कहाँ पढ़ लिया?
इस, आप सुने तो जरा, इस देश में क्रिमिनल कोड हिंदू मुसलमानों के लिए एक है, लेकिन जब नेहरू जी ने, पहले सुनो यार, नेहरू का
नहीं ये स्वरा भास्कर के पास से लेकर आए हैं। स्वरा भास्कर ने एनआरसी पढ़ा था, इन्होंने ड्राफ्ट पढ़ लिया।
रुक,
पढ़ा भी नहीं होगा तुमने,
और नेहरू जी पहुँच गया
चले चले, विवेक।
हाँ हाँ हाँ।
नेहरू।
जब Nehru ji uniform civil code की बात नेहरू जी ने करी थी, सुनिए
नेहरू जी पे पहुँच गए।
हाँ हाँ
जरा, सब लोग कान खोल के सुनिए, पहले सुनिए आप जरा।
तो नेहरू जी के बच्चे क्यों उसको विरोध कर रहे हैं? हाँ।
जब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के साथ डिफरेंसेस आए थे, डिबेट हुई थी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इस यूनिफॉर्मिटी के, के फेवर में नहीं थे, और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे, उनका कहना था कि धर्म के लिए एडमिनिस्ट्रेशन और हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट
हाँ हाँ
पाँच सेकंड।
कानून ना बनाए, लेकिन नेहरू अड़े और कानून आया।
हाँ हम्म।
हिंदू धर्म के अंदर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है नंबर ऑफ बीबी पे, लेकिन भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन में रिस्ट्रिक्शन है that you can marry only one woman at one time.
पाँच सेकंड। पाँच second.
It is not a religious restriction, it is a restriction by the
एक second.
अब मैं फिर वही बोल रही हूँ
constitution.
पाँच सेकंड।
कि आप पता नहीं कौन से यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात करें जिसमें आपने कहा कि ऐसे रिग्रेसिव लॉज उसमें है, जबकि अभी तो ड्राफ्ट आया नहीं, अभी तो चर्चा बस शुरू भर
हाँ, अब दूसरी बात
एक
हुई
मीनाक्षी जी दो सेकंड
पाँच
है कि इतना बवाल
और,
मैं कोट
सेकंड पाँच सेकंड पाँच
यही
खड़ा हो गया।
करूंगा, मैं
कह रहे थे कि आने तो दीजिए
पाँच सेकंड
कोट करूंगा, I want to quote
पहले।
पाँच सेकंड।
Nehru,
जी।
देखिए पाँच
हाँ, आने तो दीजिए,
I want to quote Pandit
सेकंड पाँच सेकंड
ठीक है
Nehru,
Meenakshi जी पाँच सेकंड।
ठीक है। नहीं,
just one second,
पाँच
ये वो पंडित नेहरू को
I want to
सेकंड अब वो वही हाँ
कोट कर रहे हैं, नेहरू को
quote Pandit Nehru, सुन
ये
कोट कर रहे हैं।
लीजिए एक मिनट।
कितनी कोट करेंगे?
क्या?
पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा
हो गया कोट कर करके।
हाँ
the criminal code will be same for all the citizens, चाहे हिंदू हो या मुसलमान,
ठीक है, पाँच सेकंड सर। पाँच सेकंड।
हाँ
बट द सिविल कोड जिसके अंदर आपके अपने अपने रिलीजियस रीति रिवाज, पूजा पद्धति
ठीक है,
एक सेकंड
आती है,
ये ये
पाँच सेकंड।
शादी ब्याह आता है, डाइवोर्स का कानून आता है,
बात तो हम जानते हैं।
पाँच सेकंड पाँच सेकंड।
वो धर्म के अनुसार होता है, इसलिए अलग रहेगा।
अरे तो चर्चा उसी पर ही तो है कि क्रिमिनल
पाँच सेकंड पाँच
तो
कोड जब एक हो सकता है तो
सेकंड पाँच सेकंड
नेहरू जी ने जो कहा मैंने आपको सुनाया,
पर्सनल कोड एक क्यों नहीं?
पाँच सेकंड, एक सेकंड पाँच सेकंड।
ठीक है, पांच सेकंड फिर रशीदी जी। हाँ
विवेक जी अभी दस मिनट पहले कह रहे थे ये ड्राफ्ट बताओ ड्राफ्ट बताओ ड्राफ्ट बताओ।
हम्म,
और अब बोल रहे मैंने ड्राफ्ट देख लिया है इसमें सबकी पद्धति एक हो जाएगी। मतलब कि मुसलमान को नमाज़ पढ़ना मना हो जाएगा मुसलमान का निकाह मना हो जाएगा सबको आरती करनी पड़ेगी।
ये नहीं है।
ये कहाँ ड्राफ्ट देखिए स्वरा भास्कर ने एनआरसी का ड्राफ्ट पढ़ा है विवेक जी ने यूसीसी का ड्राफ्ट पढ़ा है पर यहाँ पर आकर के ड्राफ्ट बताओ ड्राफ्ट बताओ ड्राफ्ट।
आप कर ही रहे हैं
मैं दूसरी बात अरे आप बीच में नहीं अब नेहरू जी को आपने कोट किया।
भाई, शादी के कायदे कानून आप चेंज कर रहे हैं ना, शादी के कायदे कानून
नहीं
अरे
आप
नहीं नेहरू जी को कोट
ड्राफ्ट
चेंज कर रहे हैं।
किया।
अभी आया नहीं है सर, ड्राफ्ट आया नहीं है, अभी चर्चा शुरू हुई है।
नहीं, नेहरू जी को इन्होंने, एक सेकंड, नेहरू जी, इन्होंने नेहरू जी को कोट किया है, नेहरू जी का बहुत इंपॉर्टेंट योगदान है, रुक जाइए।
नहीं नहीं, इनकी पूरी डिबेट में इन्होंने यह दिखाया है कि मुसलमान औरतों के खिलाफ हैं।
नहीं नहीं, नेहरू जी को कोट किया है, एक सेकंड, मौलाना साहब को भी बोलना है, नेहरू जी को इन्होंने कोट किया।
अच्छा, नेहरू के आपने आपने शुरू किया? हाँ हाँ, आ रही हूँ मैं मौलाना साहब, आप ही पे आ रही हूँ।
मैं इनसे सिर्फ़ एक सवाल, मैं सिर्फ़ एक सवाल पूछना चाहता हूँ। नेहरू जी के समय पर गोवा में जहां पर बहुत सारे क्रिश्चियन हैं, यूसीसी लागू रहा।
जी।
आप बता दीजिए कि ये क्रिश्चियंस के खिलाफ था, मुसलमान के खिलाफ था, ये सांप्रदायिक था। एक बार बोल दीजिए, नेहरू जी सांप्रदायिक थे, गैर संवैधानिक थे, बोल दीजिए।
आपका यूसीसी, आपका यूसीसी का ड्राफ्ट, आपका
बिल्कुल।
आप हम पे बोल रहे हो ना, आप इस पे भी बोल दीजिए।
यूसीसी का का ड्राफ्ट ना हिंदुओं को मान्य होगा और All India Muslim Personal Law Board सिर्फ़ रिएक्ट कर रहा है।
पर आपने बोला है कि ड्राफ्ट देख लिया आपने,
अरे
ये क्यों रिएक्ट
ये बता दूँ
जब ड्राफ्ट
कर रहा है?
मैं आपको,
अच्छा
आया नहीं, मेरा तो सवाल ये ड्राफ्ट आया नहीं, पहली पहली बीमारी शुरू हो
क्योंकि आपने एक फियर फैक्टर कर रखा है।
नहीं, ये फियर फैक्टर इन्हीं को
गई।
यही है ये ये हाँ।
रहता है, ये फियर फैक्टर पारसी को नहीं है, जैन को नहीं है, कोई भी माइनॉरिटी ऑफ़ माइनॉरिटीज को नहीं है।
अभी बीमारी आई नहीं, आप कह रहे हैं कि वैक्सीन तैयार हो गई है।
फियर फैक्टर केवल विवेक श्रीवास्तव और मुसलमान
चलिए
बस
समुदाय को All India Muslim
ठीक है।
बस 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 बस।
Personal Law Board के हवाले से। ये कैसे?
हाँ मौलाना साहब, अभी ड्राफ्ट आया नहीं है, पता नहीं विवेक जी कहाँ से लेकर आ रहे हैं ये तथ्य।
देखिए मीनाक्षी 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 जी एक बात समझिए, जब क्रिमिनल तमाम कानून हमारे एक से हैं उस पर किसी को कोई एतराज़ नहीं है।
हाँ हाँ
अब बचते हैं पर्सनल लॉ कानून। आप जो लाना चाह रहे हैं पर्सनल लॉ कानून में ही कुछ आगे पीछे करना चाह रहे हैं ना, ये तो साफ बात है। क्रिमिनल कानून को तो आप छेड़ नहीं रहे हैं क्योंकि वो तो देश का सबका सबके लिए बराबर है।
आ रही शिवम।
आप जो हस्तक्षेप करना चाह रहे हैं वो पर्सनल लॉ कोड के अंदर, पर्सनल बिल के अंदर, पर्सनल लॉ के अंदर
Meenakshi ji ten seconds दीजिएगा।
हाँ हाँ बिल्कुल आ रही
लाना चाह रहे हैं। उसी पर ऐतराज़ है कि जो जब हमारे भारत के संविधान में बाबा राव भीम भीमराव अंबेडकर साहब ने ये कहा था कि भाई ये होना चाहिए, लेकिन रजाकाराना तौर पर, रजाकाराना मीन्स सबकी सहमति से, सबकी सहमति से।
चर्चा होनी चाहिए, सहमति होनी चाहिए, ठीक है, उसमें तो आपत्ति नहीं है सरकार को।
और और उन्होंने ये भी कहा था कि स्टेट को ये पावर है कि कर सकता है, लेकिन थोप नहीं सकता, लेकिन थोप नहीं सकता। जैसे आप कह दें कि साहब यूपी में कानून लागू होने जा रहा है, क्या मतलब है इसका? ये बुलडोजर थोड़ा ही है कि जब जब जाए आप चला देंगे।
नहीं नहीं, वो वैसे भी स्टेट में लागू कर किया नहीं जा सकता जब तक केंद्र इस पर अपनी स्वीकृति नहीं
मैं वही बात कह रहा हूं,
यूनिफॉर्मिटी
देता है।
मैं वही बात कह रहा हूं, जो बीजेपी के
मतलब is 140 crore people
हाँ
एक सेकेंड, ठीक है,
प्रवक्ता, जो बीजेपी के प्रवक्ता या मीडिया में खबरें चल रही हैं कि साहब यूपी में कानून लाया जा रहा है, कानून लागू होने जा रहा है, मेरा कहना सिर्फ ये है कि आप किसी के पर्सनल लॉज को छेड़ने की बात मत कीजिए। जो देश का संविधान है उसके अकॉर्डिंग जो भी आपको थोड़ा बहुत फेरबदल करना है वो चर्चा करके कर
आ, एक एक शिवम शिवम
ठीक है,
लीजिए, उसमें कोई दो राय नहीं।
let's
शिवम से ले लीजिए, उसके बाद
दूसरी
let's let's let's
इसके बाद
बात, जब बात जब बात हिंदू जब बात हिंदू औरतों की आती है, 22 लाख महिलाएं अबेंडेड हैं। आप देखिए ना अपना कहाँ कहाँ हिंदू कोड बिल कहाँ लागू कर रहे हैं आप, क्या कर रहे हैं, उसमें
this this is horrendous ये सुनने में बहुत अजीब
मैं सबका
क्या हालत है औरतों की,
है, मैं बात करना।
जवाब देता हूं, शिवम से
देख लीजिए उसको।
हाँ
आप ले लीजिए, उसके बाद मैं
तो ये सारी चीजें
हाँ हाँ।
जवाब देता हूं।
ठीक है।
जब हम नहीं देखेंगे।
नहीं, सब हाँ।
और शहजान सुनिए, शिवम एक मिनट बीच में मत बोला कीजिए,
हाँ बोलिए, मैं सुन रहा हूँ बड़ी
अरे आप बहुत
सुनिए, मैं मैं बहुत
शालीनता से, कहाँ बोल रहा
लंबे समय से
नहीं
हूँ?
बाद में आया हूँ, मैं
चलिए बोलिए।
लेकिन सर मैं अब आपको रशीदी जी, आपको मेरे ख्याल इसमें ज्ञान है या नहीं, लेकिन इस पर भी लॉ है, अगर किसी किसी औरत को घर से निकाल दिया गया तो वो भी अगर क्लेम करना चाहे अपने पति की प्रॉपर्टी पर या
नमाज के लिए चला गया था, मुझे पांच सेकंड और दे दीजिए, मुझे पांच सेकंड और दीजिए, मुझे पांच सेकंड और दीजिए,
ऑफ़ कोर्स कर सकती,
पिता की
मुझे
होती है उसकी
प्रॉपर्टी पर तो वो कर सकती
यस
प्रॉपर्टी में,
है,
यस यस, अब
अब तो
क्योंकि लॉ
सुनिए,
पेरेंटल तक में भी हिस्सा
कोडिफाइड है,
अब सुनिए, अब सुनिए,
है।
क्योंकि पर्सनल लॉ नहीं है, वहां पे लॉ कोडिफाइड है।
अब सुनिए, बहुत अच्छी बहुत अच्छी बात आपने कही है। देखिए पर्सनल लॉ है, हमारे यहाँ शादी ब्याह के तलाक जो शरीयत के मुताबिक हम लोग मानते हैं, सुन लीजिए बात, शरिया अदालतों में हम अपने मामलात को लेके जाते हैं, वो जो फैसला दे देती हैं, इसका मतलब ये नहीं कि वो औरत कोर्ट में नहीं जा सकती, इसका मतलब ये नहीं कि वो औरत अपने शोहर के खिलाफ कंप्लेन नहीं कर सकती, इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है।
ठीक है।
इसका मतलब सिर्फ ये है कि हमने कुरान और हदीस के मुताबिक जो हमारा इस्लाम है, जो हमारा धर्म है, अगर हमें कोई बात कहता है, अगर मानता है कोई मुसलमान, बहुत अच्छी बात है,
ठीक है, अब हम सब जवाब देते हैं, शिवम से आप बात ले लीजिए पहले।
अच्छा, मैं
नहीं
ठीक है, बहुत
मैं मैं मैं
मानता है तो कोर्ट जा सकता है, क्या
अब अब हमारा
रशीदी जी, मैं शिवम
बुराई है उसमें?
जवाब ले लीजिए।
आपके पास आ रही हूँ, लेकिन मुझे मुझे बात समझ में नहीं आती कि कुछ मामलों में आप देश के संविधान को मानते हैं, और कुछ मामलों में आप फिर शरिया को मानते हैं। हम ये कह रहे हैं कि आप शरिया को माने ना, लेकिन अगर उसी शरिया के ऊपर डिस्कशन करके हम आपके लॉज को कोडिफाई करते हैं, इसमें आपत्ति क्यों आती है?
मैं जवाब दे देता हूँ।
चलिए, नहीं नहीं, हम इस
नहीं आप
मैं
पर करेंगे चर्चा।
बाकी लोगों
पाँच सेकंड में जवाब दे, मैं
शिवम
के नहीं
पाँच
शिवम,
बाकी लोग ऐसे
हाँ मैं भी हो
सेकंड में जवाब दे रहा हूँ।
पाँच पाँच
नहीं नहीं,
आधा आधा घंटा हो गया।
सेकंड
हाँ
शिवम शिवम
करके
बस मैं बड़ी
प्लीज़ शिवम।
आप अपने समय पे दीजिए आप।
सब एक चीज़ तो बहुत क्लियर इस देश को, साजिद रशीदी को और तमाम इस देश के लोगों को समझ लेना चाहिए। आपके पर्सनल लॉज में एक महिला नहीं आती है, अंडरस्टैंड। एक से शादी कर लो, दो से कर लो, तीन से कर लो, चार से कर लो, ये आपका पर्सनल मैटर नहीं है, फॉर गॉड डैम सेक, बिल्कुल नहीं है।
जब आपको जानकारी नहीं, आप पढ़े लिखे नहीं
जब आप अब दे देखिए
अरे बोलने दो
तो ऐसी बातें क्यों करते हो?
मीनाक्षी जी, मैं बड़ी
ऐसे वो तो
अच्छा, एक एक करके देखिए,
शालीनता से सुन रहा था ना,
जब
किसी ने बीच में नहीं बोला
नहीं नहीं अभी मैं बड़ी
आपको कुरान का पता नहीं, जब आपको
जब आप बोल रहे थे तब
आपके
हदीस का
शालीनता से सुन रहा था ना
बीच में किसी
पता नहीं,
इनको,
शिवम सुन रहे थे
जब आपको
नहीं नहीं
ने नहीं बोला।
सर,
मुस्लिम पर्सनल का पता नहीं तो ऐसी बातें क्यों
अब बर्दाश्त करना पड़ेगा। सुन, ये देखिए ना, सुनिए,
लेकिन लेकिन
किसी ने
करते हो भाई?
शिवम,
बीच में नहीं
और दूसरा
हाँ
नहीं
बोला ना बोल लेने दो।
दूसरा नहीं नहीं सुनना पड़े, नहीं नहीं
नहीं, ये गलत बात है।
बोलने दो
सुनना पड़े,
आप क्यों
ऐसे नहीं।
नहीं देखिए
कहेंगे वो बात?
मैं ये
जो
ये गलत
मीनाक्षी जी, this is
कह रही हूँ
कुरान में, जो
wrong, हम दोनों
रशीदी जी, रशीदी जी
कुरान में हमें अधिकार
बोल ही नहीं रहे और
आप, रशीदी
दिया गया है, जो हमारे धर्म ने हमें
नहीं नहीं दूसरा
जी,
अधिकार दिया, आप क्यों बोलेंगे
दूसरा
अरे
उस पर भाई?
दूसरा
आप काउंटर करने
हु आर यू
नहीं
का आपको टाइम
आप
नहीं दूसरा, अरे
मिलेगा ना।
हिंदू बिल पर बात कीजिए ना,
अरे नहीं, आपको
ये इससे समय
आप हिंदू
नहीं नहीं
बर्बाद
धर्म पर
काउंटर करने का
सुनिए,
होगा
टाइम।
बात कीजिए,
शिवम प्लीज
समय बर्बाद होगा
हाँ दूसरा
कंटिन्यू,
आप कुरान पर बात नहीं करेंगे बिल्कुल।
दूसरी दूसरी बात, दूसरी बात, जब आप किसी महिला को,
हाँ
ये मेरा पर्सनल लॉ है।
किसी की बेटी को, किसी की बहन को
ठीक है,
अरे आप अपने समय में बोलिए कोई समस्या नहीं है।
तलाक देते हैं, ये आपका पर्सनल मसला
आगे बात सुनो।
22 लाख महिलाओं को देख लीजिए, 22 लाख महिलाओं को देख लीजिए पहले।
नहीं है, ये स्टेट की, इस देश की, राज्य की, इस देश की जनता की, इस देश की अदालतों की जिम्मेदारी है कि वो इंश्योर करें उसकी सिक्योरिटी।
आप 22 लाख महिलाओं पर बात नहीं करेंगे, जैसे महँगाई पर बात नहीं करेंगे, जैसे नींबू पर बात नहीं करेंगे, जैसे पेट्रोल पर बात नहीं करेंगे, जैसे काम पर बात नहीं करेंगे, जैसे नौकरी
अब महत्वपूर्ण बात पर इन्होंने क्या कहा, देखिए देखिए किस तरीके, अब मैं बोलने नहीं दूँगा इनको।
रशीदी
पर
अब अब तीसरी चीज पर
जी,
बात नहीं करेंगे,
आता हूं मैं,
रशीदी जी,
ऐसे 22 लाख महिलाओं पर भी बात नहीं करेंगे आप,
तीसरी चीज, ये क्या कर रहे हैं ये यार, ये
ये गलत बात है ना,
नहीं करेंगे आप बात।
ये ये शाब्दिक उग्रवाद फैला रहे हैं।
नहीं ये गलत बात है। जब आप बोल रहे थे, विवेक जी प्लीज समझाएं,
क्यों नहीं करते फैक्ट पे बात? फैक्ट पर
और अब तीसरी बात,
प्लीज प्लीज,
बात क्यों नहीं करते?
चलिए कोई बात नहीं, शांत,
फैक्ट पर बात
और अब तीस, और अब तीसरी
सब लोग शांत रहे।
करना चाहिए ना।
हाँ
बात, ये क्या मतलब है शरिया अदालतें चल रही है?
मेरी औरतों से
कहां
भाई वो उनका
आपको क्या लेना देना भाई?
रह रहे हो आप? ये पाकिस्तान में हो क्या?
अपना है ना। चलिए मैं
अरे मेरी औरतों
कोई शरिया
बोलता हूँ,
से आपको क्या लेना देना,
अदालत नहीं चलेगी
मीनाक्षी,
आप अपनी औरतों की बात कीजिए।
यहां पे, यहां सिर्फ इंडियन पीनल
मीनाक्षी
ये कोई तरीका हुआ?
कोड चलेगा, हिंदुस्तान की अदालतें चलेंगी।
एक मिनट, एक मिनट, एक minute, let let me intervene.
अगर शरिया वरिया आसपास लगाकर बैठे हो ना, निकाल दो उनको, कोई शरिया नहीं चलने वाला
चलो ठीक है, ठीक है।
धमकी से
यहां पे।
नहीं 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 नहीं, ये
मुसलमान
यहां
गलत स्टेटमेंट
डरने वाला नहीं है।
चलेगा सिर्फ
है, ये
आप जैसे धमकी
हिंदुस्तान का कानून,
गलत स्टेटमेंट है।
देने वाले बहुत पैदा
चाहे
नहीं नहीं,
हुए हैं, हम धमकियों से नहीं डरते,
साजिद रशीदी हो और चाहे शिवम त्यागी और चाहे शहजाद हो,
देखिए एक
हम धमकियों से नहीं
सबके लिए
सेकंड
डरते।
कानून है,
मुझे लगता है
आप जैसे लोग बहुत पैदा हुए हैं,
कोई शरिया वरिया नहीं है यहां पे, भूल जाइए इस बात को।
मीनाक्षी,
मीनाक्षी जी मुझे लगता है पहले तो हम लोग एक बौद्धिक चर्चा कर रहे हैं।
आप जैसे लोग बहुत पैदा हो गए, हम नहीं धमकियों से डरते भाई साहब। ये धमकी अपने पास रखिए,
रशीदी जी बहुत
ए, एक सेकंड एक एक सेकंड
कोई धमकी नहीं है,
अच्छी चल,
शिवम
ये ये कानून
अपने
जी एक सेकंड
अधिकार
पास रखिए।
शिवम जी एक सेकंड
बड़ी बड़ी अच्छी
आप बोलिए।
एक सेकंड एक सेकंड। हम
चर्चा चल रही है, एक एक
नहीं, ये
लोग बौद्धिक चर्चा कर रहे हैं।
करके बातें करें।
धमकी आप उसको रोकेंगे नहीं,
अरे आप भी आप भी बीच में
मुझे पांच सेकंड दे दीजिए।
चुप हो गए
आप
बोल रहे हैं।
मीनाक्षी,
नहीं बोलेंगे उस पर कि धमकी नहीं दे सकते आप।
आप, लगातार बीच में बोल रहे हैं।
आप बोलिए ना कि धमकी नहीं दे सकते,
नहीं कौन, अरे तो देश में शरिया
आप बीच में नहीं बोल
शरिया नहीं
कानून नहीं
सकते ना।
चलेगा।
चलेगा, आप तो जानते हैं।
अरे मैं मानूंगा ना उसको, ये मेरा फेथ है,
नहीं नहीं नहीं, मीनाक्षी,
देखिए मीनाक्षी जी
हाँ तो आप मानिए, आपको मानने से कौन रोक
ये मेरा फेथ है।
मुझे
मीनाक्षी,
रहा है?
जब हनुमान चालीसा पर बात होती है तो
लगता है सबसे पहले
लेकिन
आपका फेथ हो जाता है,
सबको बोलने का मौका तो मिल जाए ये
Meenakshi, give me 10 seconds, let me
मंदिर पर बात होती है आपकी
डिबेट हाईजैक नहीं
क्या
speak up.
होना चाहिए।
क्या बोल रहे हैं आप, क्या बोल रहे हैं?
आस्था हो जाती है, कुरान पर कोई बात करे तो
Okay okay,
डिबेट नहीं एक सेकेंड
हमारी आस्था नहीं है,
मैंने कुरान का नाम लिया
let me speak for 5 seconds.
डिबेट एक
क्या?
कहाँ कुरान पे बात
Meenakshi, let
डिबेट हाईजैक
मुस्लिम पर्सनल लॉ पर बात
me speak for
ना हो।
करें हमारी आस्था नहीं है।
5 seconds.
अरे चल,
मीनाक्षी जी हर रोज यहाँ पे हम स्टूडियो में
हमारी औरतों की बातें
हम
आते हैं।
करते हैं,
देखिए मैं आपसे एक आग्रह
यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात कर रहे हैं,
अपनी औरतें
करूँगा ये
ठीक है।
संभलती नहीं है भाई साहब पे,
स्टूडियो में इस प्रकार से डिबेट हाईजैक करने के लिए नहीं हम बौद्धिक चर्चा कर रहे हैं
Okay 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 okay.
अपनी औरतें संभलती
अपने अपने समय।
ये this
नहीं है, हमारी औरतों की
एक
is, देखिए वो क्या
बात करेंगे।
सेकंड नहीं नहीं प्लीज़ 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 मैं मैं समझ गया मैं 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 समझ
बोल रहे हैं, नहीं नहीं नहीं, वो बोल रहे हैं, कह रहे हैं अपनी औरतें संभलती नहीं है और आप किस तरह की
Meenakshi, let me
शिवम जी
बातें कर रहे हैं,
intervene.
रशीदी जी अभी थोड़ी देर
प्लीज़ मैं आग्रह करता हूँ।
Meenakshi, can I intervene?
पहले, अभी थोड़ी देर पहले इसी
क्या भाषा है ये?
क्या मसला है यार ये
पर्सनल कमेंट पर आप आप जानते हैं एक
Meenakshi, let me get some
स्टूडियो में
गेस्ट हमारे साथ
order, let me get some
डिबेट करने का कोई
मैं गलत
order,
मतलब नहीं बनता मीनाक्षी
कमेंट नहीं कर
let me get some
जी।
रहा हूं,
order.
आप
मीनाक्षी जी ये
फैक्ट पर
इमोरल कमेंट ना
पैटर्न
बात कर रहा हूं।
बस सेकंड
बाईस लाख
बन चुका है।
दस सेकंड
मीनाक्षी जी ये
महिलाएँ अबेंडेड हैं, मैं
दस
मैं
पैटर्न बन चुका है।
सेकंड।
आ रही हूँ आपके पास।
उस पर बात कर रहा हूँ।
मीनाक्षी जी ये पैटर्न बन चुका है। जब भी स्टूडियो में डिबेट होती है हाईजैक करने का एक एजेंडा। आपको बात अच्छी लगे ना अच्छी लगे अपने समय में बोलिए। ये डिबेट का एक कायदा होता है।
नहीं, पर एक दूसरे के धर्म पे
काउंटर करने का
मैं, मैं कोई नहीं कह रहा
उंगली नहीं उठाएँगे ना।
नहीं नहीं सर
कि सारी बातें सही
धर्म पे आप
काउंटर करने का पूरा समय
है गलत है।
कुछ भी बोलो
एक दूसरे के
मिलेगा।
और हम ना बोले।
सर
ये ये तरीका नहीं है।
धर्म पे आप कुछ भी
काउंटर करने का टाइम
आप पता नहीं ये
बोलो, हम ना बोले।
मिलेगा।
क्या फ़ायदा है इस दर्शकों को इसका क्या फ़ायदा है?
काउंटर करने का टाइम मिलेगा।
नहीं नहीं, आप धर्म
चलिए।
दर्शकों को इसका क्या फ़ायदा होगा इस डिबेट का?
पे मत बोलो ना। देखिए, आप ये बोले कि धर्म पे अटैक मत कीजिए, बात खत्म।
नहीं नहीं काउंटर करने का टाइम मिलेगा।
भारत के करोड़ों दर्शक
काउंटर करने का टाइम मिलेगा आपको।
काउंटर धर्म पे नहीं होता।
india tv देखते हैं ताकि उनका
अच्छा
धर्म पे क्यों बात कर रहे हैं
ज्ञान
मुझे एक मिनट बोलने दीजिए,
वो?
बढ़े, वो कुछ बात समझ सके।
मैं I put it in order.
इस प्रकार से डिबेट का कोई
Shahzad भाई, मैं दस सेकंड आपसे बोलना चाहता हूँ कुछ, प्लीज़।
नहीं नहीं, आप पहले हमारा तो होने दीजिए,
नहीं आप नहीं बोल सकते आप बोलने दीजिए ना।
अच्छा सुन अच्छा मुझे मुझे ये बात बताएँ वो ये कह रहे हैं कि अब हिंदू हिंदू धर्म पर आ रहे हैं।
हम रुके हुए हैं सब। नहीं, सुन लीजिए, अब सुन लीजिए। हाँ मैं सभी चीजें एड्रेस कर रहा हूं, पर मैं हाथ जोड़कर आग्रह कर रहा हूं कि हम लोग अपने अपने समय पे बोले, चाहे जो भी बात अपने को ठीक ना लगी हो। मैं भी तो रुका था ना सबकी बातें सुनने के लिए। अब सुनिए, दो या तीन चीजें इन्होंने कही। एक तो हमें जो बच्चा पैदा नहीं हुआ है उसका मुंडन करवाने की प्रक्रिया शुरू नहीं करनी चाहिए। बच्चा अभी आया नहीं है, ड्राफ्ट आया नहीं है, पर मेरे ड्राफ्ट में तुम मेरा निकाह ले लोगे, तुम मेरा नमाज ले लोगे। ये वही बात सीए के कानून में की कि सीए आएगा मुस्लिमों का अधिकार छिन जाएगा।
नहीं नहीं नहीं, गलत गलत गलत।
एक मुस्लिम की नागरिक नहीं गई, नागरिकता नहीं गई, परंतु दंगे इन्होंने पूरे देश में फैला दिए सीए के नाम पे। पहली बात, विवेक जी प्लीज अपने समय में बोलिए,
नहीं नहीं, कोई दंगे नहीं फैले देश में, प्रोटेस्ट था।
मेरे पास समय बहुत कम बचा है मैं आखिरी उसके लिए आऊँगी ठीक है।
प्लीज अपने समय में बोलिए। दूसरी बात इन्होंने कहा कि देखिए ये एक बहुत आपत्तिजनक शब्द है कि आपकी महिलाओं का आप चिंता कीजिए, ये हमारी और आपकी महिलाएं नहीं, ये देश की स्वतंत्र स्वाधीन महिलाएं हैं। ये अधिकार उनका नागरिकता उनको संविधान ने दिया है। आप ये हमारी कोई, ये हमारी कोई वस्तु
तो अधिकार तो ऑलरेडी है।
आठ साल से यही तो कर रहे हो,
स्थित वस्तु है क्या?
ठीक है
ये कोई हमारी चीजें हैं क्या?
हमारी महिलाएँ को तो फ़िक्र कर रहे हो आप।
ठीक।
नहीं, एक सेकंड,
सर
बीजेपी सरकार आठ साल
मैं
मैं आ रही हूँ
से हमारी
बोलने
आपके पास हैव
महिलाओं की तो
दीजिए क्या है
पेशेंस
फ़िक्र कर रही है।
ये? ये बोलने क्यों नहीं दे रहे हैं?
सर थोड़ा धैर्य रखें शहजाद कंप्लीट करें जल्दी से।
बाईस लाख महिलाओं पर बात ही नहीं हो रही है। अगर कर रहे हो,
एक सेकंड, मुझे एक बात
अरे हम हम
आपकी सरकार कर रही हो
बताइए,
यहाँ
तो बता दो।
ये कैसा तर्क है?
पर पूरी आबादी की बात कर रहे हैं आप केवल
बता दो भाई साहब,
नहीं नहीं, एक सेकंड, 22 लाख
22 लाख की बात कर रहे हैं।
बाईस लाख महिलाओं पर
हाँ।
महिलाओं की बात, हर महिला को मेंटेन, एक सेकंड, हर महिला को आप, आपसे
आपने कभी बात की तो बता दो। आप हमारी महिलाओं पर बात करते हो।
ये ठेकेदार है क्या?
आग्रह, एक सेकंड, आपसे आग्रह है, पहले तो हम लोग महिलाओं को इस प्रकार से अपमानित ना करें, उनको वस्तु में तब्दील करके कि ये आपकी है, ये मेरी है, ये कोई आपकी और मेरी बात नहीं है।
अपना कहना भी अपमानित है। मीनाक्षी, अपना कहना अपमानित है।
देश की महिलाएं नहीं, देश की महिलाएं देश
सर
महिला को
के नागरिक है।
प्लीज़
अपना कहना
प्लीज
प्लीज़
अपमानित है।
नहीं, आप अपने घर में अपने,
ये देखिए, इनको
Can I conclude
आप अपने घर में इनको कहिए,
बात नहीं है तो कुछ भी बोलेंगे।
Meenakshi?
दूसरे महिलाओं को इसमें मत जोड़िए। दूसरी बात, मैं, मैं केवल
ये चलेगा, मेरे को दस सेकंड दे दो।
मैं बिल्कुल आ रही हूँ आप ही के पास आ
दूसरी बात
आई आई पैसिफाई हिम।
रही हूँ।
नहीं, दूसरी बात मैं केवल इतना कहना चाहता हूं कि जब मेंटेनेंस का कानून हर एक महिला पे लागू था और शाहबानू का वर्डिक्ट सुप्रीम कोर्ट ने दिया और उन्होंने कहा कि मुस्लिम महिलाओं को भी वही मेंटेनेंस सीआरपीसी 125 में मिलना चाहिए, तो इन्होंने
मिलता है आज भी,
मिलता है, मिलता
क्यों मना कर दिया, इसके खिलाफ
आज भी मिलता है,
है।
क्यों विरोध किया?
इतिहास में कुछ गलतियाँ हुई है ना उसका
तीसरी बात, तीसरी बात,
आज भी मिलता, मीनाक्षी
हवाला दिया जाता है।
तीसरी बात, तीसरी बात,
मिलता है ना, मीनाक्षी आज भी मिलता
सर टाइम खत्म हो
तीसरी बात, नहीं
है,
रहा है टाइम खत्म हो रहा है।
नहीं, ये ये गलत है ना, हर बार
आज भी मिलता है।
ठीक ठीक ठीक।
इंटरप्ट हुआ है, देश की जनता देख रही है, देश की जनता देख रही है।
देखिए,
तीसरी बात, ये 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 मुझे एक बात बताइए, क्या वोट बैंक का वीटो चलेगा क्या?
मैं आ रही हूँ विवेक आप ही के पास आ रही
ये वोट बैंक का वीटो जो है पारसियों को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, जैनों ने कोई बात नहीं कही, ये केवल और केवल ये
नहीं नहीं यार,
मुसलमान को भी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है।
इनसिक्योरिटी का भाव केवल ये विवेक
हम इसको यहीं पे कट
मैंने तो
श्रीवास्तव के जरिए एआईएमपीएलबी
करते हैं।
शुरू में बोला मुसलमान को
ठीक
को क्यों लग रहा है?
फ़र्क नहीं पड़ रहा है,
ये
ठीक है
आपको याद है
क्योंकि वोट बैंक पॉलिटिक्स का खेल,
ठीक है वोट बैंक
मीनाक्षी, आपको याद है मैंने शुरू में बोला
ये गलत तरीका है।
पॉलिटिक्स का खेल है लेकिन लेकिन लेकिन
मुसलमान को फ़र्क नहीं पड़ रहा है।
देखिए मैं भी इंटरप्ट कर सकता हूं।
ये आप कह रहे हैं ना लेकिन
गलत बात
can I कॉन
all India Muslim Personal Law Board
है ये बोलने ही नहीं दे रहे हैं
वो एक ऑर्गेनाइजेशन है।
की चिट्ठी तो है। चलिए विवेक बोल रहे हैं, उसके बाद रशीदी जी।
देखिए पहली चीज पहली चीज मैं सिर्फ 20 सेकंड लूंगा।
हाँ
हमें इस तरह के स्टेटमेंट्स नेशनल टेलीविजन पे किसी भी प्रवक्ता को नहीं बोलने चाहिए जो एक दूसरे के धर्म के ऊपर हम एक वो करते हैं। शरिया ये फॉलो कर रहे हैं, इनका राइट है, ये राइट इन्हें कॉन्स्टिट्यूशन देता है।
नहीं नहीं सॉरी मैं बीच में बोलूँगा, नहीं नहीं कर रहे हैं, सुनिए।
कोई आदमी हिंदू धर्म को फॉलो करता है वो उसका राइट है।
When it comes to the constitution of India बिल्कुल फॉलो नहीं
एंड और ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन दे रहा है,
अरे
कर सकते।
ये
शरिया के हिसाब से टीवी पे
शरिया के हिसाब से
सेकुलर कंट्री है,
आना हराम है।
तो हाथ काटने पड़ जाएँगे, हाथ काट दोगे क्या?
ये सेकुलर कंट्री है।
किसी की
वो
टीवी पे आना हराम है।
आँखें निकाल लोगे, टीवी पे
अब फतवा भी देना
नहीं नहीं नहीं
आना हराम है। कर भाई,
शुरू करोगे?
नहीं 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 आप गलत कह रहे हैं।
मनवाइए शरिया। अपनी
You
फतवा भी देना शुरू करोगे?
कन्वीनियंस के हिसाब से शरिया मानेंगे, अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से नहीं मानेंगे, नहीं चल सकता ऐसा।
can't you can't you can't question the religious right of a person.
नहीं चल सकता ऐसा बिल्कुल भी।
दूसरी चीज दूसरी चीज दूसरी चीज, नहीं नहीं कानून चल रहा है, कानून आप नहीं
इस देश में सिर्फ़ कानून चलेगा विवेक जी, और कुछ नहीं चलेगा। सिर्फ़
नहीं देखिए,
सिखाएंगे, सत्तर साल से चल रहा है।
कानून ही चलेगा और कोई
ठीक है शुभ,
हिंदू मुसलमान भाई भाई की तरह रह रहे हैं, ठीक है ना।
अदालत नहीं। शरिया की अदालत का क्या मतलब है?
आपके भी आपके इस चैनल पे भी हिंदू भी आता है, मुसलमान भी आता है, कानून सबके लिए सेम है, मीडिया सबके लिए सेम है।
नहीं चलेगा भाई, नहीं चलेगा, बिल्कुल नहीं चलेगा। अब बड़ा इंटरप्ट कर रहे थे ना तब से बीच में, अब बिल्कुल सेम है, वही चलेगा। और नहीं, टीवी पे यह
तो यू कांट से कि कोई ये, ये
ठीक है, चलिए,
स्टेटमेंट दी जा सकती है कि इनकी 22 लाख महिलाएँ
जी
ठीक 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 ठीक,
अपनी संभाल नहीं पा रहे, वो किस तरह की भाषा बोले जा रहे हैं, आपको समझ नहीं
वो
हम हम हम
आ रही है?
आपने इंस्टिगेट किया,
आप
इस चर्चा को
आपने
विवेक है कि वसीम है?
सर सर
इंस्टिगेट किया इनको, आपने इनको इंस्टिगेट किया।
वो 22 लाख महिलाओं को बार बार बोल रहे हैं, वो ये बोल रहे हैं हिंदुओं को कि उनसे आपकी महिलाएँ संभाली नहीं जा रही।
मैंने सिर्फ़ क्या कहा? मैंने सिर्फ़ ये कहा,
ठीक है, मैं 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 इस
क्या मतलब है इसका?
मैंने सिर्फ़ ये
मैं
चर्चा को अब यही
कहा कि
बोल नहीं रहा हूं तो इसका मतलब आप
मैं मैं
पिछले आठ सालों में सिर्फ़
चुप रहे, कुछ भी बोले जाएंगे।
मैं इस चर्चा को
मुस्लिम महिलाओं पर
कोई
सर सर
चर्चा हुई, उनके
मुस्लिम महिलाओं पर चर्चा नहीं
सर
लिए कानून बने,
हो रही है,
नहीं नहीं सुनिए सुनिए,
हिंदू महिला के लिए कभी बात नहीं हुई,
इस देश की महिलाओं पर चर्चा हो रही है। और इस देश की
ठीक है शिवम,
हिंदू महिला के लिए कभी बात नहीं हुई, और मुसलमान के लिए बात हो रही है आठ साल से,
मुस्लिम महिलाएं भी इस देश की महिलाएं बहनें हैं मेरी, उन पर भी ऐसे ही बात होगी।
ठीक है।
हिंदू के लिए कोई बात ही नहीं हो रही है।
अच्छा रशीदी जी,
अरे
ये सरकार
रशीदी जी,
महिलाएं हमारे देश की हैं।
मुसलमानों की है क्या?
अरे रशीदी जी सुनिए, हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, जैन हो, पारसी हो, चाहे किसी भी धर्म से आने वाली महिला हो, अगर यूनिफॉर्म अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड आता है तो हर महिला को बराबर हक देने की बात हो रही है।
ये सरकार मुसलमानों की है क्या? कांग्रेस भी मुसलमानों की सरकार थी, ये भी मुसलमानों की सरकार, तो आपको दिक्कत क्या है?
आप इसकी एक बॉर्डर लाइन क्यों नहीं समझ पा रहे हैं?
चलने दीजिए।
आप जिन 20 लाख महिलाओं की बात करें ना, अगर आज भी वो कानून का दरवाजा जाकर खटखटाती, अपना हक मांगती हैं, तो देश का संविधान उन्हें कानून का अधिकार देता है।
मैंने क्या बोला आपको?
लेकिन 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 आप केवल इसको मुस्लिम और हिंदू के खांचे में डालकर देख रहे हैं।
शरीय अदालत के बाद भी देश का कानून है खड़ा हुआ, और जाती है मुस्लिम महिलाएं कोर्ट में, मुस्लिम महिलाएं नहीं जाती क्या?
मैं इस चर्चा को और आगे नहीं बढ़ा सकती, मेरे पास आज सुबह इतना ही था।
मुस्लिम महिलाएं भी जाती हैं।
विवेक, रशीदी जी, शहजाद जी और शिवम जी, बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए। यूनिफॉर्म सिविल कोड में एक बार फिर मैं दर्शकों को बता दूं, यूनिफॉर्म सिविल कोड का अर्थ ही है यूनिफॉर्म, यानी सबके लिए समान, समान नागरिक संहिता, फिर चाहे वो किसी भी धर्म से आने वाली महिला ही क्यों ना हो, पुरुष ही क्यों ना हो, सभी के लिए एक जैसे कानूनों पर चर्चा भर हो रही है। ये याद रखिए, अभी ड्राफ्ट नहीं आया है, उससे पहले ही ये हाय तौबा है।
india TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।